So hello guys, good morning, कैसे हो आप सब। आपका एक बार फिर से स्वागत है आपकी अपनी चैनल I will पर, जिसमें कि हम कर रहे थे vision ias की टेस्ट सीरीज। और आज हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट डे के जो भी क्वेश्चंस है उन पे। और आज हमारा कौन सा टेस्ट चल रहा है विजन का, आप सभी को पता है इलेवन टेस्ट चल रहा है, उसका पार्ट वन हम कर चुके हैं, पार्ट टू में हम आ जाते हैं। ठीक है, फिफ्टी वन क्वेश्चन दिख रहा है तो आप सभी को पता होगा ये पार्ट टू ही चल रहा है। ठीक है, तो हम इलेवंथ जो भी है हमारा विजन का टेस्ट उस पर आ चुके हैं। ठीक है, तो जल्दी से जल्दी स्टार्ट करते हैं आज के अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। वीडियो अच्छी लगती है लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और कर सकते हो तो अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कर देना। ठीक है, तो जल्दी से जल्दी स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। और अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए, मतलब जो ये क्वेश्चन है इसकी पीडीएफ चाहिए, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको कहाँ पे मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, तो जल्दी से जल्दी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले है consider the following statements regarding right to fair compensation and transparency in land acquisition rehabilitation and resettlement act 2013। एक ही इतना बड़ा सा एक्ट आया था, right to fair compensation and transparency in land acquisition rehabilitation and resettlement act 2013 में आया था ये। ठीक है, तो उसके बारे में तीन स्टेटमेंट्स दे रखी हैं। तो सबसे पहले है the act requires the consent of at least 50% of affected family for acquiring land for public private partnership projects. देखो बहुत पहले का एक्ट है, लेकिन फिर भी अगर आपने पढ़ा हो, आप सभी को पता है अगर कोई प्राइवेट कंपनी के लिए लैंड लेनी है तो आपको 80% जो भी अफेक्टेड फैमिलीज हैं उनका आपको कंसेंट लेना पड़ेगा। और अगर आप आपको पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के लिए लैंड लेनी है तो आपको एटलीस्ट 70% अफेक्टेड फैमिलीज का क्या लेना पड़ेगा, कंसेंट लेना पड़ेगा। इसने बोला था केवल 50% नहीं, 50% नहीं, हमें पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में कितना लेना पड़ेगा, एटलीस्ट 70% अफेक्टेड फैमिलीज का कंसेंट लेना पड़ेगा। और प्राइवेट कंपनीज के लिए हमें 80% लेना पड़ेगा। ठीक है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो रॉन्ग होगी। सेकंड है social impact assessment study is mandatory under the act to acquire land for public private partnership project under any circumstances. देखो बोल रहे कि किसी भी सर्कमस्टेंस के अंडर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में सोशल इंपैक्ट असेसमेंट मैंडेटरी है, ऐसा नहीं है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। डिफेंस प्रोजेक्ट्स के लिए आप ले रहे हो या किसी और चीज़ के लिए ले रहे हो तो आपको मैंडेटरी नहीं है सोशल इंपैक्ट असेसमेंट। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। और बहुत सारी स्टेट्स तो इसमें अमेंडमेंट करके, इस एक्ट में अमेंडमेंट करके इस इस मतलब जो प्रोविजन है उसको हटा भी देती है कि सोशल इंपैक्ट असेसमेंट मतलब होनी भी चाहिए। ठीक है, बहुत सारी स्टेट्स ने क्या किया, इस एक्ट में अमेंडमेंट किया और अपनी स्टेट में इंप्लीमेंट करवा लिया, जिसमें बोला कि भाई हम सोशल इंपैक्ट असेसमेंट का जो प्रोविजन है वो वॉलेंट्री होगा, कंपल्सरी नहीं होगा। ठीक है, तो ये चीज़ नहीं है, मतलब मैंडेटरी नहीं है सोशल इंपैक्ट असेसमेंट। थर्ड बोल रहे हैं state government can amend the act after receiving the president assent. ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, अभी मैंने बताया स्टेट गवर्नमेंट जो है वो इस एक्ट को अमेंड कर सकती है। बहुत सारी अभी रिसेंटली उड़ीसा गवर्नमेंट सोच रही थी कि इसको अमेंड करने के बारे में, और भी बहुत सारी जो गवर्नमेंट्स है वो इसको अमेंड करते कर चुकी हैं, जैसे कि गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया, कर्नाटका हो गया, ये जो स्टेट गवर्नमेंट्स है ये इसको क्या कर चुकी हैं, वो भी कर चुकी हैं।
अमेंड कर चुके हैं, उड़ीसा भी इसको अमेंड करने के बारे में बात चल रहा था, इसलिए इसके अमेंडमेंट की बात आई, ठीक है। इसलिए ये न्यूज़ में भी है कि उड़ीसा ने मतलब ये बोला कि भाई इसको अमेंड करना चाहिए। आप सभी को पता है। फिर चलो स्टेट गवर्नमेंट इसको अमेंड कर सकते हैं, तो स्टेट गवर्नमेंट कैसे अमेंड कर सकती है? ये लो तो पार्लियामेंट लेके आई, तो आप सभी को पता है जो लैंड का सब्जेक्ट है वो क्या है, स्टेट सब्जेक्ट। आप सभी को पता है ना लैंड एक स्टेट सब्जेक्ट है, लेकिन लैंड एक्विजिशन एंड रिक्विजिशन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। लैंड एक्विजिशन एंड रिक्विजिशन जो ये सब्जेक्ट है ये कौन सा, ये कंकरेंट लिस्ट में आता है। ये किसमें आता है, कंकरेंट लिस्ट में आता है, ठीक है। जैसे कि मतलब ये वैसे ही है जैसे जो एग्रीकल्चर है वो स्टेट सब्जेक्ट में आता है, जो एग्रीकल्चर है वो स्टेट सब्जेक्ट में आता है, लेकिन एग्रीकल्चर, ट्रेड, कॉमर्स से रिलेटेड जो लॉज हैं वो कहाँ पे बनते हैं, कंकरेंट लिस्ट में बनते हैं, ठीक है। वैसा इस वैसी ही चीज़ है ये भी, ठीक है। तो वैसे ही लैंड का भी है, लैंड स्टेट सब्जेक्ट है, लेकिन उसका एक्विजिशन रिक्विजिशन किस में आता है, कंकरेंट लिस्ट में आता है, इसलिए मतलब पार्लियामेंट ने इस पे लॉ बनाया, स्टेट भी बना सकती है, ठीक है। तो थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट है, सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, फर्स्ट स्टेटमेंट भी रॉन्ग है। इसके अलावा अगर बात करें ये जो एक्ट बना है क्या इसमें मतलब देखो सोशल इम्पैक्ट असेसमेंट तो जरूरी है, जो भी अफेक्टेड फैमिलीज होंगी उनकी कंपनसेशन की बात भी है इसमें, याद रखना इसमें है ना, अगर आप किसी मतलब किसी प्रॉपर्टी को वो करते हैं तो आपको कंपनसेशन देना पड़ेगा। कंपनसेशन कितना देना पड़ेगा, रूरल एरियाज में हो तो आपको फोर टाइम्स जो भी मार्केट वैल्यू होगी उसका देना पड़ेगा, मार्केट वैल्यू का फोर टाइम्स देना पड़ेगा। अगर आप अर्बन एरियाज में हो तो आपको मार्केट वैल्यू का डबल देना पड़ेगा। और फिर या फिर आपको और जो जो भी अफेक्टेड उस एरिया मतलब लैंड एक्विजिशन से उस एरिया में जो भी फैमिलीज अफेक्टेड होंगी, जैसे कि मान लो कि आर्टिशियंस हो गए और कोई भी क्राफ्टमैन हो गए, वो इस एरिया में रहते थे, उनका मतलब दाना पानी वहीं से चलता था, तो उनको भी आपको वन टाइम पेमेंट देनी होगी कंपनसेशन के तौर पे, ठीक है। उनको क्या देनी पड़ेगी, वन टाइम पेमेंट देनी पड़ेगी। ये भी कुछ प्रोविजन है इस एक्ट में, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्या इसमें कोई डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी है? यस, इसमें डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी भी है, जिसको चेयर कौन करेंगे, डिस्ट्रिक्ट जज, या फिर ऐसे डिस्ट्रिक्ट जज या चेयर करेंगे इसको, या फिर इसको जो एडवोकेट है जो सेवन ईयर से एडवोकेसी कर रहा है कोई एडवोकेट, वो इसको जज कर सकता है, ठीक है। तो डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी भी है इसके अंडर। और मान लो कि आप मतलब मान लो कि आपने लैंड एक्वायर कर ली, मान लो कि मतलब किसी भी प्रोजेक्ट के लिए लैंड एक्वायर कर ली और पाँच साल तक उस पर कुछ काम हुआ ही नहीं, फाइव इयर्स तक उसमें कोई काम हुआ ही नहीं, तो ये प्रोविजन है कि पाँच साल के बाद या तो वो, वो लैंड ओरिजिनल ओनर को वापस दे देनी चाहिए, या तो ओरिजिनल ओनर के, के पास जानी चाहिए, या फिर लैंड बैंक को वापस चली जाएगी वो। किसके पास चली जाएगी, लैंड बैंक के पास चली जाएगी। ये इंपॉर्टेंट प्रोविजन है, ध्यान रखना। अगर पाँच साल तक उसमें कोई काम नहीं हुआ, स्टार्ट नहीं हुआ कोई काम, तो फिर या तो वो लैंड ओरिजिनल ओनर को वापस चली जाएगी या फिर लैंड बैंक को चली जाएगी, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये मतलब काफी सारे इसमें प्रोविजन है इसके बारे में। तो ये वाला क्वेश्चन जो है, ये वाला क्वेश्चन हो जाता है हमारा Complete question number 51, fair compensation का पता चल गया होगा, कंपनसेशन कितना देना है, लैंड एक्विजिशन में ट्रांसपेरेंसी लानी है, ठीक है, रिहेबिलिटेशन कैसे करना है उनका, रीसेटलमेंट कैसे करना है, ये सारी चीजें हैं इसमें। तो क्वेश्चन नंबर 51, अच्छा आंसर तो हमने लगाया ही नहीं, तो हमें बतानी है करेक्ट स्टेटमेंट। तो दिख रही है आपको केवल एक ही स्टेटमेंट करेक्ट है, पहले दो स्टेटमेंट तो रॉन्ग है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है ए। ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन था। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कैग के बारे में। देखो हम कैग के बारे में सारी चीजें कर चुके हैं, ठीक है, अगर आपने ये सारे टेस्ट किए होंगे, सीक्वेंस वाइज आ रहे हो तो कर लिए होंगे, ठीक है। आर्टिकल 148 जो है वो हमें कैग के बारे में बताता है, कैग का अपॉइंटमेंट कौन करेंगे, प्रेसिडेंट करेंगे, जैसे करेंगे, ठीक है। फिर अब लेकिन अब क्वेश्चन कैग के बारे में नहीं है, मतलब सॉरी कैग के बारे में नहीं है, कैग के बारे में ही है, लेकिन इंडियन और ब्रिटिश कैग को क्या कर दिया गया है, कंपेयर कर दिया गया है कि दोनों में कंपैरिजन बताओ कि कौन सा है। तो सबसे पहले बोले Indian CAG audits the account after the expenditure is done but in UK money can't be drawn without approval of CAG. तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। जो इंडियन कैग है जब खर्चा हो जाता है उसके बाद वो ऑडिट करते हैं अकाउंट को, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। और यूके में ये भी बिल्कुल सही है, कैग के बिना जो है वो मनी विड्रॉन नहीं की जा सकती। इसीलिए इंडिया में जो कैग है वो केवल ऑडिटर जनरल का काम करता है, वो जो कंट्रोलर का काम नहीं करता, ये चीज़ ध्यान रखना। इसीलिए इसीलिए मैं क्या बोल रही हूँ, ये ध्यान से सुनना, इसीलिए इंडिया में जो कैग है वो केवल ऑडिटर जनरल का काम करता है, कंट्रोलर का काम नहीं करता। जो एक्सपेंडिचर है उसके मतलब जब खर्चा होता है तो उससे नहीं पूछा जाता, केवल बाद में वो ऑडिट करता है। लेकिन यूके में जो कैग है वो कंट्रोलर का भी काम करता है और ऑडिटर जनरल का भी काम करता है, ठीक है, उसके उसके उससे पूछे बिना कोई भी खर्चा नहीं किया जा सकता। तो दोनों मतलब पहली स्टेटमेंट पूरी ही सही है। सेकंड बोल रहे हैं in India the CAG is not a member of parliament while in Britain CAG is a member of House of Commons. तो आप सभी को पता है इंडिया में जो कैग है वो पार्लियामेंट के मेंबर नहीं होते, ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। जबकि ब्रिटेन में जो कैग है वो हाउस ऑफ कॉमन्स का मेंबर होता है, ये स्टेटमेंट भी सही है, ये भी पूरी सही है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि भाई इंडिया में जो कैग है वो हाउस का मेंबर नहीं होता, लेकिन वहाँ पे होता है। तो ले, क्या लेकिन देखो हाउस का मेंबर नहीं होता, लेकिन क्या कैग जो है वो पार्टिसिपेट कर सकता है हाउस की मीटिंग्स में? बिल्कुल कर सकता है, हाउस की मीटिंग्स में पार्टिसिपेट कर सकता है। क्या कोई मिनिस्टर इसको रिप्रेजेंट कर सकता है हाउस में? बिल्कुल भी नहीं, कोई भी मिनिस्टर इसको हाउस में रिप्रेजेंट नहीं कर सकता। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है किसके, कैग के बारे में, ठीक है। तो second state sorry first statement भी करेक्ट है, सेकंड स्टेटमेंट भी करेक्ट है, तो हमें बतानी है करेक्ट स्टेटमेंट, तो करेक्ट बतानी है, दोनों ही हमारे इसके बारे में क्या है, बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। और सारी चीजें हम कैग के बारे में पहले कर चुके हैं, मेरे ख्याल से मैंने आपको बता दिया था, ठीक है। तो ये एक हमारा कंपेरिजन आ जाता है। अब आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, question number 53, sorry central sector scheme. आपने दो टाइप की स्कीम सुनी होंगी, एक तो सेंट्रल सेक्टर स्कीम, एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम, ठीक है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम। अब आपने कल पढ़ी थी सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम, आज आ गई हमारी सेंट्रल सेक्टर स्कीम, ठीक है। तो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम के बारे में पढ़ लेते हैं। सबसे पहले they are fully funded by union government and implemented by state machinery. तो आप सभी को पता होना चाहिए सेंट्रल सेक्टर स्कीम फंड भी सेंटर करती है और इम्प्लीमेंट भी सेंटर ही करती है। अगर वो सेंट्रल सेक्टर स्कीम है जिसमें हंड्रेड परसेंट अगर खर्चा सेंटर का ही होने वाला है तो हंड्रेड परसेंट काम जो है उसमें यूनियन ही करती है। तो ऐसा नहीं है कि उसको फंड तो यूनियन करेगी और इम्प्लीमेंट स्टेट करेगी, ऐसा नहीं है। उसको यूनियन गवर्नमेंट ही क्या करती है, वो इम्प्लीमेंट करती है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो रॉन्ग होगी। सेकंड बोल रहे हैं they are formulated in subjects from the state list to encourage states to prioritise area that require more attention. बोल रहे हैं कि ये ऐसे सब्जेक्ट्स में बनाई जाती है स्टेट लिस्ट से। देखो पहली बात तो जो सेंट्रल सेक्टर स्कीम है वो ओनली यूनियन लिस्ट वाले सब्जेक्ट्स में बनाई जाती है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट फंडिंग यूनियन की है तो यूनियन अपने लिस्ट में बनाएगा ना, स्टेट लिस्ट में तो स्टेट ही बना सकती है, ठीक है, ताकि स्टेट्स को इंकरेज किया जाए इसके प्रायोरिटी एरियाज में जिसमें मोर अटेंशन चाहिए, यूनियन लिस्ट में बनाती है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट भी हमारी रॉन्ग हो जाती है कि भाई वो स्टेट लिस्ट में मतलब जो है वो मतलब वो बनाती है, लॉज बनाती है, तो ये स्टेटमेंट भी हमारी क्या हो जाती है, रॉन्ग हो जाती है, ठीक है। बहुत सारी मतलब सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स के एग्जांपल क्या आप बता सकते हो? कोई कोई सेंट्रल सेक्टर स्कीम के एग्जांपल, बहुत ही मतलब कई सारे एग्जांपल है, जैसे कि आपने पढ़ा होगा खेलो इंडिया स्कीम, ठीक है, खेलो इंडिया स्कीम का नाम सुना होगा, ये भी सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना का नाम सुना होगा जिसमें लोन्स वगैरह प्रोवाइड किए जाते हैं सस्ते, ठीक है, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना ये भी सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना ये भी नाम सुना होगा, ठीक है। तो ये सारे क्या हैं, ये सारी ही सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये सारी सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। तो सेंट्रल सेक्टर के बारे में मेरे ख्याल से आपको पता चल गया होगा। तो ये वाला क्वेश्चन हो जाता है हमारा कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर 53, पहली स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, दूसरी स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, और हमें हमें आंसर में बताना क्या है, हमें बतानी करेक्ट स्टेटमेंट, तो करेक्ट दिख रही है भाई, कोई भी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, तो आंसर क्या हो जाता है डी, ठीक है। तो क्वेश्चन हो गया आराम से हमारा। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, हमें इनको क्रोनोलॉजी में देखो मैंने बताया था ना क्रोनोलॉजी वाले क्वेश्चंस अब की बार अच्छे से कर लेना, क्रोनोलॉजी को बताना है। देखो वोटिंग एज 21 से 18 कब हुई, जल्दी बताओ भाई, वोटिंग एज 21 से 18 कब हुई होगी, जल्दी बताओ। फिर है ईवीएम कब आई, इंट्रोडक्शन ऑफ ईवीएम कब हुआ, वीवीपैट का फर्स्ट यूज कब हुआ, और मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट पहली बार कब लगा। तो जल्दी जल्दी से बताओ भाई, ये 21 से 18 जो हमारी एज है वो कब हुई होगी। तो आप सभी को पता है 21 से जो 18 हमारी मतलब जो एज हुई है वो कब हुई है, sixty first constitutional amendment act, मेरे ख्याल से आपको याद भी होगा, sixty first constitutional amendment act हुआ था कब, 1989 में। कब हुआ था, 1989 में, तो ठीक है 1988 में हुआ था, लेकिन 9 में फिर वो इम्प्लीमेंट हो गया था, तो 1989 में हुआ था। आ, क्या नाम लेते हैं, सिक्सटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, जिसमें जो एज है वो 21 से लेके 21 से 18 कर दी गई थी। और यहीं पे एक और चीज भी हुई थी, इलेक्शन कमीशन का जो नंबर है, पहले एक इलेक्शन कमिश्नर होते थे, साथ में दो और मतलब इसमें जोड़ दिए गए थे, एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर ही होते थे, फिर उसमें दो इलेक्शन कमिश्नर और जोड़ दिए थे, ठीक है। तो थ्री मेंबर बॉडी बना दी थी इलेक्शन कमीशन भी, और पहले एक मेंबर बॉडी होती थी, तो ये इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना, ठीक है। तो एज को लोअर करना, वोटिंग एज को लोअर करना कब हुआ था, 1989 में। फिर फिर सेकंड बोल रहे हैं हमें कि भाई ईवीएम का जो फर्स्ट यूज है वो कब हुआ था, तो आप सभी को पता है ईवीएम का फर्स्ट यूज हुआ था 1982 में, बहुत इंपॉर्टेंट है, केरला में हुआ था, ठीक है। ईवीएम का फर्स्ट यूज केरला में हुआ था, 1982 में हुआ था। फिर है हमारी वीवीपैट, वीवीपैट का हमारा यूज कब हुआ था, आप सभी को पता है नागालैंड में हुआ था 2013 के इलेक्शंस में, 2013 थर्टीन में हुआ था, कहाँ पे? नागालैंड में। ये ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें याद रखने की, ठीक है, नागालैंड में हुआ था। फिर आ जाता हमारा सॉरी हाँ वीवीपैट का यूज। फिर फिर हमारा आ गया model code of conduct. Model code of conduct हमारा कब आया था? मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट तो भाई बहुत पहले 1962 के मतलब लोकसभा स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में हुआ था यूज, ठीक है, मतलब अडॉप्ट कर लिया गया था। तो ये है। तो अब आप बताओ भाई इसकी सीक्वेंस क्या होनी चाहिए, ये इस इस ईयर में हुए। तो सबसे पहले हुए हमारे क्रोनोलॉजी अगर लगाएं सबसे पहले वाली, तो सबसे पहले हुआ मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट फोर, फिर उसके बाद हुआ हमारा सेकंड, फोर सेकंड एक में ही है, नीचे भी दे रखा है क्या, नहीं, फोर सेकंड एक में ही है, तो यही हो गया हमारा आंसर बी, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया किस किस ईयर में हुए हैं ये हमारे, ठीक है। तो आपको क्रोनोलॉजी पता होनी चाहिए। तो ये वाला क्वेश्चन हो जाता है हमारा कंप्लीट। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है how many of the following are not recommendation of national commission to review the working. देखो जब नेशनल कमीशन, हमने कल पढ़ा था नेशनल कमीशन 2000 में बैठा था वेंकट चालिया के अंडर, ठीक है, पढ़ा था ना कि 11 मेंबर कमीशन बैठा था, वेंकट चालिया के अंडर बैठा था, ठीक है, 2000 में बैठा था, 2004 के आसपास इन्होंने रिकमेंडेशन दी थी, ठीक है, बहुत सारी रिकमेंडेशन दी थी, लेकिन ठीक है बहुत सारी रिकमेंडेशन दी थी कई सारी चीज़ों के बारे में। लेकिन ये बिठाया क्यों गया था, ताकि 50 इयर्स हो गए थे ना, लगभग 50 इयर्स हो गए थे कि भाई अभी 50 इयर्स हो गए हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो अच्छे से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, और अगर नहीं कर रहा है तो उसमें क्या अमेंडमेंट्स होने चाहिए। लेकिन जो आप अमेंडमेंट्स करने की बात करो उसमें याद रखना उसमें क्या नहीं होना चाहिए, बेसिक स्ट्रक्चर डिस्ट्रॉय नहीं होना चाहिए, बेसिक स्ट्रक्चर को आपको मेंटेन करना है, तब आपको क्या देनी है, रिकमेंडेशन देनी है। तो ये बैठा था national commission to review the working of constitution. इन्होंने क्या क्या बोला था, ये बोले क्या रिकमेंडेशन उन्होंने नहीं दी थी, बहुत सारी तो दी होंगी, उन्होंने क्या रिकमेंडेशन नहीं दी। देखो इन्होंने बहुत सारी चीज़ों पर रिकमेंडेशन दी थी, आप सभी को पता होगा। और दूसरी चीज़, ये किससे बैठा था, ये किसी एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से नहीं बैठा था, ये रिजोल्यूशन से बैठा था, ठीक है, आपने पढ़े होंगे ना मोशन रिजोल्यूशन, तो ये रिजोल्यूशन से सेटअप किया गया था, इलेवन मेंबर कमीशन था, रिपोर्ट 2004 में नहीं, शायद इसने 2002 में दी थी, ठीक है। तो ये हो गई हमारे नेशनल कमीशन के बारे में। तो इन्होंने बहुत सारी चीज़ों के बारे में मतलब अपने विचार प्रस्तुत किए थे। कौन कौन से विचार प्रस्तुत किए थे, जैसे कि इन्होंने बहुत सारी चीज़ों के बारे में बोला था, जैसे कि भाई फंडामेंटल राइट्स में क्या करना चाहिए, डीपीएसपीज में क्या करना चाहिए, फंडामेंटल ड्यूटीज़ में क्या करना चाहिए, पार्लियामेंट के इलेक्शंस में क्या करना चाहिए। तो ये बहुत सारी चीज़ों के बारे में इन्होंने मतलब वो दिए थे, मतलब अपने ज्ञान दिया था कि भाई रिकमेंडेशन दी थी मान लो, ठीक है, बहुत सारी रिकमेंडेशन इन्होंने दी थी। इन्होंने ना अप्रोक्स ढाई सौ रिकमेंडेशन दी थी, टू फोर्टी नाइन रिकमेंडेशन इन्होंने दी थी। बहुत सारे में बोला था कि, कि कुछों में कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करना पड़ेगा, कुछों में बोला था कि भाई केवल लॉ बना देना लेजिस्लेटिव लॉ, कुछों में बोला था केवल एग्जीक्यूशन की रिक्वायरमेंट है। तो बहुत सारी चीज़ें इन्होंने बोली थी। तो टू फोर्टी नाइन इन्होंने रिकमेंडेशन दी थी अलग अलग उसमें मतलब फील्ड में। तो सबसे पहले बोल रहे हैं increase in scope of protection from judicial review afforded by article thirty one B. बोल रहे हैं कि स्कोप ऑफ प्रोटेक्शन जो है जुडिशियल रिव्यू का जो आर्टिकल थर्टी वन बी के अंडर है उसका उसको बढ़ा देना चाहिए।
नहीं, इन्होंने बोला था कि जो आप मतलब पूरे पूरे नाइन्थ शेड्यूल को जुडिशियल रिव्यू से वो करते हो तो उस नाइन्थ शेड्यूल में जो जुडिशियल रिव्यू है मतलब जो मतलब जुडिशियल उसमें जो आप प्रोटेक्शन दे रहे हो नाइन्थ शेड्यूल के अंडर, वो कुछ को ही प्रोटेक्शन देनी चाहिए, ठीक है। कुछ ही मतलब सब्जेक्ट्स को आपको प्रोटेक्शन देनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि सबको ही दे दो। जैसे कि कुछ को क्या प्रोटेक्शन दोगे जुडिशियल रिव्यू से, जैसे कि कोई एग्रीकल्चरल रिफॉर्म्स आ रहे हैं, ठीक है, एग्रेरियन रिफॉर्म्स आ रहे हैं, उनको प्रोटेक्शन दे दो, रिजर्वेशन को प्रोटेक्शन दे दो, ठीक है। अगर कोई थर्टी वन बी और थर्टी वन सी जो है अगर कोई उसको इम्प्लीमेंट कर रहा है तो उसको मतलब आप वो दे दो प्रोटेक्शन, लेकिन उस, मतलब इसकी पावर को हमें वैसे रिस्ट्रिक्ट कर देना चाहिए, ठीक है, ये बोला था इन्होंने। तो ऐसा कुछ नहीं था कि भाई मतलब increase scope of protection from judicial review article, ऐसा नहीं था कि स्कोप ऑफ प्रोटेक्शन से इसको ये ये इन्होंने रिकमेंडेशन नहीं दी थी। सेकंड बोले हैं new directive principle on population control, बिल्कुल इन्होंने एक नई मतलब नया बोला था कि भाई एक पॉपुलेशन कंट्रोल पे एक नया डायरेक्टिव प्रिंसिपल आना चाहिए कि भाई जो स्टेट है वो पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए कुछ मेजर्स उठाए। थर्ड बोले fundamental duty to vote at election, बिल्कुल वोटिंग का राइट्स भी इन्होंने बोला था कि एक फंडामेंटल ड्यूटी होनी चाहिए। फोर्थ बोल रहे हैं removal of domicile requirement to contest Rajya Sabha election, नहीं डोमिसाइल को बोला था कि डोमिसाइल का तो रहना चाहिए, तो ऐसा नहीं था इन्होंने डोमिसाइल रिक्वायरमेंट को हटा दिया था, नहीं राज्यसभा में बोला था कि भाई डोमिसाइल रिक्वायरमेंट तो होनी चाहिए, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट हमारी क्या है, रॉन्ग है। तो हमें पता चल गया कि भाई इन्होंने क्या क्या बोला था, तो क्या नहीं बोला था आपको पता है, वन एंड फोर नहीं बोला था, तो हमें हमें दो नहीं बोले गए थे और दो बोले गए थे, ठीक है। तो ये हमारी किसके बारे में रिकमेंडेशन जो एन सी पी सी आर ने हमें दी थी, ठीक है। अभी जैसे ये सारी चीजें तो हैं ही, ठीक है, इसके अलावा इन्होंने क्या बोला था, जैसे कि मतलब मान लो कि फंडामेंटल राइट्स है, फंडामेंटल राइट्स के बारे में मैंने बोला ना, फंडामेंटल राइट्स के बारे में बोला, फंडामेंटल राइट्स में इन्होंने बोला कि भाई आप जो आप आर्टिकल 19 के अंडर जो फ्रीडम दे रहे हो उस फ्रीडम को एक्सटेंड कर दो, जो फ्रीडम जैसे कि freedom of speech and expression है, ये है वो है, ठीक है, कोऑपरेटिव सोसाइटी असेंबली की हमें है, तो ऐसे ही हमें freedom of press and media भी चाहिए, ठीक है। प्रेस एंड मीडिया की फ्रीडम के बारे में भी इन्होंने बोला था कि प्रेस एंड मीडिया की फ्रीडम होनी चाहिए, या फिर अपने ओपिनियन, पॉलिटिकल ओपिनियन की भी हमें होनी चाहिए, मतलब क्या ताकि हम अपने ओपिनियन को होल्ड कर सकें, हमारा कोई भी कोई भी ओपिनियन हो तो ओपिनियन होल्ड करने के भी हमारी एक फ्रीडम होनी चाहिए। और उन्होंने क्या बोला था और इसके बारे में क्या बोला था, ताकि इंफॉर्मेशन पहुँच सके, ठीक है, इंफॉर्मेशन का डिसेमिनेशन हो सके, ये भी है उन्होंने बोला था कि फंडामेंटल राइट्स में मतलब इंक्लूड होने चाहिए। आर्टिकल 19 में ये आर्टिकल मतलब फोर्टीन में क्या होता है, आर्टिकल 15 में क्या होता है, हमें मतलब बर्थ प्लेस जो भी है उनके ऊपर caste, sex, religion, place of birth, इनके ऊपर हमें डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। लेकिन उन्होंने बोला कुछ चीज़ों के ऊपर और भी इस, इसको एक्सटेंड कर दो, इस डिस्क्रिमिनेशन ना होने को एक्सटेंड कर दो, जैसे कि आपकी मतलब जो भी एथनिक या फिर कोई भी सोशल चीज़ है उस पर भी मतलब एथनिक या सोशल ओरिजिन है उस पर भी आपको डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, एथनिक या फिर सोशल जो ओरिजिन है उस पर भी आपका डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट था ये।
कि भाई एथनिक या सोशल उस पर भी नहीं होना चाहिए, या फिर प्रॉपर्टी या बर्थ पे भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। बर्थ का तो पहले ही था, इसने बोला कि प्रॉपर्टी और बर्थ पे भी नहीं होना चाहिए। और इसके अलावा इन्होंने और क्या बोला, पॉलिट मतलब क्या इन्होंने और क्या बोला, बस मतलब यही बोला लगभग तो, ठीक है। पॉलिटिकल और अदर ओपिनियंस, मान लो कि मान लो कि ठीक है एथनिक या सोशल ओरिजिन, प्रॉपर्टी या सिटी, या फिर आपके अदर अगर कोई पॉलिटिकल ओपिनियन है उन उसके ऊपर भी आपको डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, ठीक है। पॉलिटिकल ओपिनियंस के ऊपर भी आपका डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीजें थी। डीपीएसपी, डीपीएसपी में जिसमें स्टेट को कुछ करना होता है, ये तो आप सभी को पता है, ठीक है। मतलब इसने बोला था कि स्टेट जो directive principle of state policy है उसका नाम ही चेंज कर दो, directive principle and state policy and action भी डाल दो इसमें कि स्टेट को एक्शन भी करना है, तो ये एक्शन भी डाल दो। पॉपुलेशन कंट्रोल पे होना चाहिए। एक इन्होंने बोला है कि डीपीएसपी में एक नेशनल एजुकेशन कमीशन को भी बिठा दो, किसको, नेशनल एजुकेशन कमीशन को भी सेटअप कर दो हर पाँच साल में, ठीक है। तो ये भी इन्होंने बोला था, एक इसमें डीपीएसपी में ही बोला था, ठीक है। फंडामेंटल ड्यूटीज में अभी अभी बोला कि वोट का जो अधिकार है वो दे दो, ठीक है, वोट का अधिकार दे दो। जो वर्मा कमेटी ने रिकमेंडेशन दिए उनको इम्प्लीमेंट कर दो, वोट का अधिकार दे दो, मतलब मतलब वोट का ड्यूटी बोल दो कि ये ड्यूटी होगी, वोट देना, टैक्स को पे करना, ये आपकी ड्यूटी होंगी, ठीक है। फैमिली वैल्यूज को वो करना, ये आपकी ड्यूटी है, ठीक है। ये चीज़ पार्लियामेंट और लेजिस्लेचर में आपको बता दिया, राज्यसभा से जो था क्या नाम लेते हैं, डोमिसाइल की रिक्वायरमेंट को ना हटाने के बारे में बोला, ठीक है। और कुछ प्रिविलेजेस बोली ताकि जो पॉलिटिकल एंटिटीज हैं जैसे कि एम पी एम एल एज हैं उनकी जो इंडिपेंडेंस है वो मेंटेन रह सके, वो इंडिपेंडेंटली डिसीजन ले सके। तो ये बहुत सारी चीज़ें थी इन्होंने जो रिकमेंड की थी। तो ये क्वेश्चन हो जाता है हमारा कंप्लीट। वैसे मतलब मोटा मोटा एक बार आप पढ़ लेना, इसमें क्या क्या रिकमेंडेशन दिए उतने ज़्यादा तो है नहीं। तो ये क्वेश्चन हो जाता है कंप्लीट, आंसर आ जाता है बी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आरटीआई एक्ट 2005 के बारे में बताना है। सबसे पहले बोल रहे हैं applicant should be application should be submitted in only English and Hindi. तो आप सभी को पता है अगर आरटीआई एक्ट में हमें हमारी 22 ऑफिशियल लैंग्वेजेस जो हैं वो हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, तो ऐसा नहीं है कि केवल हिंदी और इंग्लिश में ही आप एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हो, जितनी ऑफिशियल लैंग्वेज है उतनों में भी उतनों में आप एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हो। सेकंड बोल रहे हैं application can be hand drawn, और हाँ कैसे भी हो सकती है, एप्लीकेशन हैंड रिटन भी हो सकती है, टाइप भी हो सकती है। तीसरे बोले नॉर्मल कोर्स में जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको 90 डेज के अंदर सप्लाई कर दी जाएगी। तो आप सभी को पता है ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत दे रखी है, क्योंकि कितने दिन के अंदर आपको सप्लाई कर दी जाएगी इन्फॉर्मेशन, थर्टी डेज के अंदर। कितने, एक महीने के अंदर, थर्टी डेज के अंदर आपको इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। अगर अगर किसी की लाइफ एंड लिबर्टी का सवाल है, अगर किसी लाइफ एंड लिबर्टी का सवाल है तो फिर फोर्टी एट आवर्स के अंदर, फोर्टी एट आवर्स के अंदर आपको इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अरे ठीक है, तो लाइफ एंड लिबर्टी का सवाल है तो 48 आवर्स के अंदर, और वैसे नॉर्मल कोर्स में 30 डेज के अंदर आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो हमें बतानी कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है, रॉन्ग तो आपको दिख ही रही है, फर्स्ट एंड थर्ड रॉन्ग है और सेकंड स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है, तो फर्स्ट एंड थर्ड रॉन्ग है तो हमारा आंसर क्या हो गया, सी। ठीक है, मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया कि भाई इसका सी आंसर क्यों है। ठीक है, राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट के बारे में हमें कुछ कुछ चीजें बतानी थी।
ये ये इस इस उसमें दे सकते हैं आप। अगर आप किसी मतलब गलत ऑफिसर को मान लो कि एप्लीकेशन दे देते हो, जैसे कि मान लो कि असिस्टेंट पीआईओ को दे देते हो, पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर को, तो इन इनमें फाइव डेज ऐड हो जाएंगे, जैसे कि थर्टी में फाइव डेज ऐड हो जाएंगे, फोर्टी एट आवर्स में फाइव डेज ऐड हो जाएंगे, ठीक है। तो अगर किसी गलत जगह आप मतलब एप्लीकेशन दे देते हो, गलत ऑफिसर को दे देते हो, तो फाइव डेज में ऐड हो जाते हैं जितने भी होगा, ठीक है। तो ये हमारा आरटीआई एक्ट के बारे में। और ऑफिशियल लैंग्वेजेस मैंने बताया कि ऑफिशियल लैंग्वेजेस में आप दे सकते हो, ऐसा नहीं है केवल और केवल हिंदी इंग्लिश में दे सकते हो। इसके अलावा की बात करें, इसके अलावा की बात करें ऑफिशियल मतलब लैंग्वेजेस के बारे में हमारा मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में बोला कहा गया, लैंग्वेजेस के बारे में बोला गया थर्टी थ्री फोर्टी थ्री से लेके थ्री फिफ्टी वन तक, ठीक है, थ्री फोर्टी फोर्टी थ्री से थ्री फिफ्टी वन तक। इसके अलावा ये ये पार्ट कौन सा है जिस जिसमें ऑफिशियल लैंग्वेजेस को इंक्लूड कर दिया गया सेवनटीन, ठीक है। और शेड्यूल कौन सा है आप सभी को पता होगा, मेरे ख्याल से एट्थ शेड्यूल में ये लैंग्वेजेस के बारे में बोला गया है, ठीक है। बहुत सारी ऑफिशियल लैंग्वेजेस बाद में ऐड हुई थी, पहले तो ओरिजिनली तो फोर्टीन ही ऑफिशियल लैंग्वेजेस थी, लेकिन बाद में बाद में बहुत सारी लैंग्वेजेस ऐड हुई थी, जैसे कि हमारा आया था twenty first constitutional amendment act, seventy first constitutional amendment act, ninety second constitutional amendment act. Twenty first constitutional amendment act में एक ही लैंग्वेज जुड़ी थी, वो थी सिंधी। सेवेंटी फर्स्ट में तीन जुड़ी थी, एम एन के मतलब एम एन के मतलब मणिपुरी, नेपाली और कोंकणी, और इसमें आई थी B D M S, B D M S Bodo, Dogri, Maithili, Santhali, ठीक है। तो ये सारी लैंग्वेजेस ऐड हुई थी इनमें। तो आ, मैंने बता दिया कौन कौन से अमेंडमेंट एक्ट में कौन सी लैंग्वेजेस ऐड हुई हैं। तो अभी टोटल ट्वेंटी टू ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं जिसमें आप एप्लीकेशन को दे सकते हो। तो ये स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग हो जाती है। और अभी आरटीआई एक्ट तो इन्फॉर्मेशन में क्यों था, क्योंकि भाई इसको अमेंड कर दिया गया है और अमेंड कर दिया गया है तो जो इन्फॉर्मेशन कमिश्नर्स है उनकी जो पावर है वो काफ़ी ज़्यादा कम कर दी गई है, ठीक है। तो इसीलिए ये न्यूज़ में था। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स दोनों स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, तो आंसर हमारा क्या हो जाता है, सी, ठीक है। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 57 पे। क्वेश्चन नंबर 57 हमें क्या बोलता है, एनएएसी के बारे में बताना है। किसके बारे में, national assessment and accreditation council के बारे में। सबसे पहले बोल रहे हैं it is an autonomous body under UGC responsible for assessing the quality of high educational institution. बोले कि एक ऑटोनोमस बॉडी है यूजीसी के अंडर जो रिस्पॉन्सिबल है हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन की क्वालिटी को असेस करने के लिए। तो आप सभी को पता ही ऑटोनोमस बॉडी है, बिल्कुल सही है, यूजीसी के अंडर है, ये भी सही है, और हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट की क्वालिटी को असेस करती है, ये भी सही है। सेकंड बोल रहे हैं accreditation by NAAC is mandatory to be recognised as an educational institute. नहीं, ऐसा नहीं है कि एनएसएस एनएएसी की जो एक्रेडिएशन है वो मैंडेटरी है, नहीं मैंडेटरी नहीं है, ये क्या है, वॉलेंट्री है, लेना चाहो तो ले लो, ठीक है, ले लोगे तो अच्छी बात है। सेकंड स्टेटमेंट तो रॉन्ग है। थर्ड बोल रहे हैं currently only institute that are at least six year, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। करंटली केवल वो इंस्टीट्यूट्स आ, मतलब इसमें मतलब एक्रेडिएशन ले सकते हैं जो छः साल पुराने हो और फिर या फिर उन्होंने कम से कम जो दो बैचेस हैं स्टूडेंट्स के वो ग्रेजुएट कर दिए हों, तो वो एक्रेडिएशन के लिए मतलब क्वालिफाइड है, तो ये वही अप्लाई कर सकते हैं। तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट दे रखी है, तो थर्ड स्टेटमेंट सही है और हमारी फर्स्ट स्टेटमेंट सही है एक्रेडिटेशन के बारे में। सेकंड स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, तो सेकंड रॉन्ग है तो आप सेकंड रॉन्ग करते ही डायरेक्ट हमारा आंसर आ जाता है बी, ठीक है, नेशनल एक्रेडिटेशन काउंसिल के बारे में, ठीक है, ये हो गया हमारा। और यूजीसी देखो, यूजीसी क्या करती है, यूजीसी मेनली कॉलेजेस और जो यूनिवर्सिटीज हैं उनको अप्रूव करती है, ठीक है, उनको मतलब परमिशन ग्रांट करती है, इसलिए इसको बोला जाता है यूनिवर्सिटी ग्रांट कमेटी, यूनिवर्सिटी है उनको। जबकि जो N A C C A C क्या है, जो ब्रांचेस को, जो कोर्सेज को जो मतलब वो करती है उसको बोलते हैं मतलब क्या बोलते हैं एन ए सी, ठीक है। कब बनी थी एन ए सी, आप सभी को पता है कब बनी होगी, 1994 के आसपास बनी थी, ठीक है। ये क्या है, 1994 के आसपास बनी थी। और रिकमेंड किसने की थी, नेशनल पॉलिसी ऑन एजुकेशन ने इसको रिकमेंड किया था, नाइनटी एट, 1986 के आसपास इसको रिकमेंड किया गया था और फिर ये बना देगी 1994 में। और क्या नाम लेते हैं, किस चीज़ के बेसिस पे ऊपर मतलब ये मतलब वो एक्रेडिटेशन देती है, मतलब मान लो कि किसी को ए प्लस प्लस से ले, पहले तो ए प्लस प्लस से लेके सी तक ये मतलब ये एक्रेडिटेशन देती है, ठीक है, ध्यान रखना। ए प्लस प्लस से लेके सी तक, डी तक नहीं है, ए प्लस प्लस से लेके सी तक ये एक्रेडिटेशन देती है। और दूसरी चीज़ किस किस चीज़ को देखती है, बहुत सारी चीज़ों को दे सक देखती है, जैसे कि वहाँ का करिकुलम कैसा है, फैकल्टी क्या है, इन ए, मतलब सॉरी इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, रिसर्च कितनी हो रही है उसमें, फाइनेंशियल वेलबींग कितना है, तो इन सारे पैरामीटर्स को देख के मतलब ये एक्रेडिटेशन देती है। मैंने बता दिया कि ये केवल वॉलंटरी है ये मैं, और जो भी है वो है, ठीक है। अभी मतलब यूजीसी ने मतलब इंस्टीट्यूट्स को गाइड करने के लिए कि आपको कैसे एक्रेडिटेशन लेना है, तो यूजीसी ने एक प्लेटफॉर्म भी चलाया जिसका नाम है परामर्श, ठीक है, क्या नाम है, परा सॉरी परामर्श, ठीक है। तो ये परामर्श प्लेटफॉर्म किसके लिए यूजीसी ने चलाया परामर्श प्लेटफॉर्म, ताकि जो भी इंस्टीट्यूट्स हैं वो गाइड कर सके जो भी यूनिवर्सिटीज़ हैं या उनको है, ताकि वो एक्रेडिटेशन को कैसे ले सकते हैं या वो मेंटोर करने के लिए मेनली, ठीक है, मेंटोर करने के लिए छोटे इंस्टीट्यूशन को। और ये कब चलाया गया परामर्श प्लेटफॉर्म, 2019 में ही चलाया गया है कि जो यूनिवर्सिटी है वो कैसे मतलब आप मतलब एक्रेडिटेशन ले सकते हैं, उसको मतलब मेंटोर करने के लिए परामर्श प्लेटफॉर्म, ठीक है, ध्यान रखना। आ जाए परामर्श प्लेटफॉर्म के बारे में तो ये क्वेश्चन हो जाता है हमारा कंप्लीट। अरे क्या नाम लेते हैं इसके, इसके क्या नाम लेते हैं, एन ए ए सी के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है, पता है आपको कहाँ पे है इसके हेडक्वार्टर्स, जल्दी बताओ। तो इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है, बेंगलोर में, ठीक है, बेंगलोर कर्नाटका में, ये इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना, बेंगलोर कर्नाटका में इसके हेडक्वार्टर्स हैं। यूजीसी, यूजीसी कब बनी थी, 1953 में बनी थी, इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है, दिल्ली में है, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये कुछ कुछ चीजें हैं, तो कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं ये, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन, फिर क्वेश्चन नंबर 57, ये चीजें हमारी कुछ कुछ तो हो जाते हैं, कंप्लीट आंसर हो गया बी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा किसके बारे में है, एनजीओज के बारे में। देखो एनजीओज के बारे में बहुत सारी अभी गवर्नमेंट ने वो की थी। सबसे पहले NGO in India receive foreign funding can not use more than 50% of such funds for administrative purpose. एक तो ध्यान रखना, अभी जो चेंज किया था उसमें था कि 20% से ज़्यादा फंड्स को आप एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पज के लिए यूज नहीं कर सकते, ना कि 50%। तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाती है, रॉन्ग हो जाती है। सेकंड बोल रहे हैं public servants are prohibited from receiving foreign, बिल्कुल पब्लिक सर्वेंट्स भी प्रोहिबिटेड है, बहुत सारे मतलब जो ऑफिशियल्स है वो प्रोहिबिटेड है क्या नाम लेते हैं ये फंड्स लेने के, जैसे कि आप बात कर सकते हो इलेक्शन कैंडिडेट्स, ठीक है, इलेक्शन वाले जो कैंडिडेट्स हैं, इलेक्शन में जो लड़ रहे हैं वो कैंडिडेट्स हैं, जजेस हैं, स्टेट लेजिस्लेचर के कोई भी हैं, पॉलिटिकल पार्टीज हैं, न्यूज़पेपर के एडिटर्स वगैरह हैं, पब्लिशर्स हैं, ये सारे जो है वो फॉरेन फंडिंग रिसीव नहीं कर सकते। और भी बहुत सारे हैं, ठीक है, तो पब्लिक सर्वेंट्स भी नहीं कर सकते। तो सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, तो सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है। हमें बतानी है किसके बारे में, क्या बतानी है, करेक्ट स्टेटमेंट। तो करेक्ट आपको दिख रही है, करेक्ट कौन सी है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है बी, केवल बी स्टेटमेंट हमारी इसके बारे में क्या है, करेक्ट है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 58 आंसर हो जाता है बी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के बारे में, ठीक है भाई, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के बारे में है। सबसे पहले बोले कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट आया 1986 में, ठीक है, कंज्यूमर के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो उस एक्ट के अंडर बताना है कौन कौन से जो कंज्यूमर है वो कौन कौन से राइट्स को एंजॉय करता है, right to information, right to consumer education, right to representation, right to safety, ये सारे ही राइट्स को एंजॉय करता है, ठीक है। Right to information, right to safety, right to, इसमें और कौन कौन से आते हैं, राइट टू चूज भी आता है, ठीक है, इसमें क्या आता है, राइट टू चूज भी आता है और राइट टू रिप्रेजेंट तो है, राइट टू रिड्रेसल भी आता है, राइट टू रिड्रेसल, ठीक है। तो ये सारे ही राइट जो है, सिक्स राइट जो है ये इस एक्ट के अंदर प्रोवाइड किए गए हैं। तो right to information, consumer education, representation, safety, choosing और राइट टू रिड्रेसल, ठीक है, जो भी आपकी वो करोगे, ठीक है। तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन, तो ये सारे ही होगी। तो क्वेश्चन नंबर 59 हमारे दोनों स्टेटमेंट सही है, तो हमें बता, सॉरी सारी स्टेटमेंट सही है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है ए, ठीक है। मेरे ख्याल से आंसर आ गया होगा समझ में। और अगर बात करें फर्स्ट कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशन कब एस्टेब्लिश की गई थी, ये आजकल ऐसी चीज़ें बहुत आ रही हैं। फर्स्ट कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशन कब सेटअप की गई थी, ये की गई थी नाइनटीन, चल ही नहीं रहा है, 1966 में एस्टेब्लिश की गई थी। फर्स्ट कंज्यूमर जो ऑर्गेनाइजेशन है वो 1966 में एस्टेब्लिश की गई थी। कौन सी, सी जी एस आई, मतलब consumer guidance society of India. कौन सी थी, consumer guidance society of India थी 1966 में। फर्स्ट जो कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशन थी उसको एस्टेब्लिश कर दिया गया था, ठीक है। और अगर बात करें, देखो इसमें डिस्प्यूट रिजोल्यूशन ऑर्गेनाइजेशन भी है, ठीक है। देखो डिस्प्यूट रिजोल्यूशन ऑर्गेनाइजेशंस भी है। डिस्प्यूट रिजोल्यूशन ऑर्गेनाइजेशन तीन लेवल पे बनाई गई हैं, district level, national, sorry district level, state level, national level, ठीक है। District level, state level, national level. National level पे कितने, मतलब कितने पैसे तक का, मतलब जो वो है जुडिक्शन ले जाता है, हंड्रेड मिलियन से ज़्यादा का अगर बात होगी तो वो देखेंगी नेशनल जो कंज्यूमर डिस्प्यूट रिजोल्यूशन बॉडी है वो। स्टेट में कौन सी देखेंगी, स्टेट में टेन मिलियन से लेके हंड्रेड मिलियन तक के जो केसेस हैं वो देखेंगी स्टेट्स। और डिस्ट्रिक्ट में कितना देखेंगे, टेन मिलियन से अगर नीचे के, नीचे के टेन मिलियन से नीचे के जो केसेस हैं वो देखेंगी कौन, डिस्ट्रिक्ट। तो ये ध्यान रखना कितना अमाउंट है, ठीक है, अमाउंट ध्यान रख लेना। डिस्प्यूट रिजोल्यूशन बॉडी कितने तक के केसेस को सुनते हैं, डिस्ट्रिक्ट वाली कौन सी, स्टेट वाली कौन सी और नेशनल वाली कौन सी, ठीक है। तो ध्यान रखना इसको। तो डिस्प्यूट रिजोल्यूशन बॉडी कितने पैसे के केसेस को सोल्व करती है। तो ये वाला क्वेश्चन हो जाता है हमारा कंप्लीट। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 59 आंसर हो जाता है ए। आ जाते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है हमारा किसके बारे में, यूपीएससी के रिमूवल के बारे में देख लेते हैं। बोले प्रेसिडेंट रिमूव कर सकते हैं the chairman of UPSC on ground of misbehaviour. आप सभी को पता है बिल्कुल मिसबिहेवियर के बेस पे इनको रिमूव किया जा सकता है। सेकंड बोले constitution has not defined the term. देखो इनकैपेसिटी क्या बोलते हैं वो, एक सेकेंड क्या बोल रही थी मैं, हाँ ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशन ने यहाँ पे मिसबिहेवियर को याद करना, याद करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने लक्ष्मीकांत पढ़ी होगी, डिफाइन कर रखा है, ऐसा नहीं है डिफाइन नहीं कर रखा है, आप किसी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट में हो, मिसयूज कर देते हो अपने ऑफिस का, उसमें मिसबिहेवियर में इंक्लूड होता है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है कि यहाँ पे मिसबिहेवियर डिफाइन नहीं है, नहीं बिल्कुल डिफाइन है यहाँ पे मिसबिहेवियर। और तो फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट हो जाती है, सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है। तो हमें बतानी करेक्ट स्टेटमेंट, करेक्ट आपको दिख रही है, केवल एक स्टेटमेंट हमारे इसके बारे में क्या है, करेक्ट है, ठीक है। एक सेकेंड, और चीज़ें इसमें क्या है, और चीज़ें हैं कि भाई अगर मिसबिहेवियर के केसेस, केस अगर होता है मतलब, तो अगर यूपीएससी के चेयरमैन को हटाना है तो ये ये केस कहाँ जाएगा, सुप्रीम कोर्ट में जाएगा। और सुप्रीम कोर्ट जो भी डिसीजन देगा वो क्या होगा, बाइंडिंग होगा, किस पे, प्रेसिडेंट पे, ठीक है। जो भी याद रखना, सुप्रीम कोर्ट जो भी डिसीजन देगा वो क्या होगा, बाइंडिंग होगा, किस पे, प्रेसिडेंट पे। ये इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ ध्यान रखना अगर मिसबिहेवियर का केस होता है। और नॉर्मली और भी सारी, और भी बहुत सारी चीज़ों पे इनको रिमूव किया जा सकता है, जैसे कि किन किन चीज़ों पे, जैसे कि ये अगर एडजस्ट इंसॉल्वेंट निकल जाते हैं, किसी पेड एम्प्लॉयमेंट में पाए जाते हैं, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट कोई होल्ड करते हैं, तो इन सारी चीज़ों में इनको मतलब वो किया जा सकता है, ठीक है। अब मतलब यूपीएससी का मतलब ये मतलब कहाँ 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 पे मतलब आर्टिकल्स कहाँ से हैं, तीन सौ पंद्रह से लेकर तीन सौ तेईस तक के जो आर्टिकल हैं वे मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है कि भाई ये यूपीएससी के होंगे। या state public service commission part कौन सा, पार्ट फोर्टीन, इसमें कितने मतलब वो होते हैं, इसमें एक चेयरपर्सन होते हैं और कुछ मेंबर्स होते हैं। मेंबर्स, मेंबर्स का याद रखना, मैम इनको अपॉइंट कौन करते हैं, प्रेसिडेंट। इनका नंबर कितना होगा, मतलब इनकी स्ट्रेंथ कितनी होगी, इसको कौन डिटरमाइन करता है, स्ट्रेंथ बिल्कुल भी डिटरमाइन नहीं है, कौन डिटरमाइन करेंगे, प्रेसिडेंट डिटरमाइन करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनकी स्ट्रेंथ नहीं बताई गई है कि कितनी स्ट्रेंथ होगी, ठीक है। क्वालिफिकेशन, क्वालिफिकेशन भी नहीं बताई गई है, ठीक है, याद रखना क्वालिफिकेशन भी नहीं बताई गई है। केवल ये बोला गया है कि भाई आपके दस साल तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या स्टेट के अंडर आपकी यूनियन या स्टेट के अंडर आप ऑफिस होल्ड करने चाहिए, या मतलब गवर्नमेंट सर्विस में होने चाहिए, कुछ ऐसा बोला है, ठीक है। तो क्वालिफिकेशन भी कुछ नहीं बताई है, ठीक है। इसके बाद इनका इनका टाइम पीरियड कितना होगा, six to sixty five years, ठीक है। और मतलब सीवीसी के आने के बाद इनकी पावर जो है वो काफ़ी मतलब कम हो गई है, क्योंकि पहले सिविल सर्वेंट्स के कंडक्ट के बारे में इनसे कंसल्ट किया जाता था, अब सीवीसी से भी कंसल्ट किया जाता है। लेकिन ये है कि भाई सीवीसी स्टैट्यूटरी बॉडी है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, तो अगर दोनों ही डिसीजन देती हैं तो यूपीएससी के जो मतलब जो भी रिकमेंडेशन है उसको ज़्यादा माना जाता है, ध्यान रखना। तो ये ध्यान रखना। तो ये है इसके बारे में, किसके बारे में, यूपीएससी और सीवीसी के बारे में, ठीक है। तो हमारा ये वाला क्वेश्चन हो जाता है कंप्लीट। मेरे ख्याल से आपको सारी चीज़ें इसमें पता चल गई, मोटी मोटी मैंने बताई है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो जाता है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी कंप्लीट, ठीक है। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, sixty one question, question number sixty one हमें क्या बोलता है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन है हमारा स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू दे रखे हैं। बोल रहे हैं statement one, in India only the election tribunals are authorised to hear election petition. तो आप सभी को पता है आजकल कौन सुनते हैं, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट सुनता है, तो ऐसा नहीं है कि केवल और इंडिया में केवल इलेक्शन ट्रिब्यूनल सुनते हैं, ऐसा नहीं है।
पहले था ऐसा, मतलब पहले इन रिसेंट नाइनटीन्थ एक नाइनटीन्थ मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट हुआ, नाइनटीन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट हुआ 1966 में, ठीक है, 1966 में हुआ नाइनटीन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट। उससे पहले जो थी केवल इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स ही इलेक्शन पिटीशन से रिलेटेड केसेस को सुनते थे, लेकिन बाद में ये प्रोविजन हटा दिया गया, हाई कोर्ट्स को भी या फिर मान ले सुप्रीम कोर्ट्स को भी इसमें वो कर दिया गया, तो हाई कोर्ट्स अभी मेनली सुनते हैं। तो ऐसा नहीं है कि केवल इलेक्शन ट्रिब्यूनल अभी सुनते हैं, अभी का केस नहीं है ये, 1966 से पहले बोलते तो हो जाता। फिर बोले nineteen constitutional amendment act provided the high court with the power to hear election petition, बिल्कुल मतलब हाई कोर्ट भी सुन सकते हैं, किसमें दिया गया, नाइनटीन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट में दिया गया। सेकंड स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, और ऐसा अगर होता है फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग होती है तो केवल एक ही स्टेटमेंट होती है जो इसका आंसर होता है वो होता है डी, ठीक है। मेरे ख्याल से अब तक तो आपको समझ में आ गया होगा कौन सा डी है। तो क्वेश्चन नंबर 61 आंसर हो गया डी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, हमें बताना है first past the post system के बारे में, ठीक है। सबसे पहले बोल रहे हैं कि क्या रीजन था कि इंडिया ने मतलब दूसरा सिस्टम अडॉप्ट नहीं किया, ठीक है, आ, क्यों मतलब हाँ क्यों अडॉप्ट नहीं किया, इसके पीछे क्या रीजन था, मतलब आ, क्या रीजन नहीं हुआ होगा, और सारे रीजन हैं उसको अडॉप्ट करने के, ये रीजन नहीं है। सबसे पहले बोले प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन एक कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम है, बिल्कुल नॉर्मल लेवल पे या फिर लोकल लेवल पे प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का यूज नहीं किया गया, आ, क्योंकि वो एक कॉम्प्लेक्स सिस्टम है, स्मॉल कंट्री में काम कर सकता है लेकिन इतनी बड़ी में काम नहीं कर सकता। ये स्टेटमेंट सही है भाई, इसीलिए मतलब प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन को नहीं लिया गया था। सेकंड बोले एंटायर इलेक्शन सिस्टम जो है एफटीपी का वो एक्सट्रीमली सिंपल है, बिल्कुल ये समझना भी आसान है। इसमें क्या होता है नॉर्मली जिसको भी मतलब मान लो कि दस कैंडिडेट खड़े हैं किसी भी पार्टी से हैं, तो जिसको सबसे ज्यादा वोट मिलेंगी उसको वही जीत जाएगा। सेकंड बोले F T P P is a constituency based system and representative is responsible for one locality, बिल्कुल एक लोकेलिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। In FPTP, voters are often uh, asked to choose a party and representatives are elected. देखो पार्टी लाइंस पे प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन में इलेक्शंस होते हैं, ना कि एफटीपी में, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन में होता है ऐसा, पार्टी लाइंस पे वोटिंग और एक पार्टी चूज करनी पड़ती है। एफपीटीपी में ऐसा नहीं होता भाई, इंडिविजुअल्स खड़े होते हैं और वो मतलब इलेक्शन जीत जाते हैं। तो इसी इसी चक्कर के कारण कि मतलब ये सिस्टम समझ में ना आए, इसी के कारण एफपीटीपी नॉर्मल लेवल पे स्टार्ट किया गया है और ये जो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन है ये नॉर्मल पार्लियामेंट में अपर लेवल पे यूज किया जाता है, ठीक है। आपने सुना होगा प्रेसिडेंट के इलेक्शन में ये वो proportional representation, single transferable vote, ये वो ये सिस्टम वहाँ पे यूज किया जाता है। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। तो हमें बतानी है, हमें यही तो बतानी थी क्या, क्या कौन सा रीजन नहीं है इसको अडॉप्ट करने का, भाई ये रीजन तो नहीं है और तीनों रीजन है इसको अडॉप्ट करने के, ये रीजन तो नहीं है। तो 62 आंसर हो गया डी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलता है, विप के बारे में बताना है। विप के बारे में बोल रहे हैं कि a whip is an official of an party whose task is to ensure party discipline in the legislature. बोले कि विप एक ऑफिशियल होता है किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का जिसका काम होता है पार्टी डिसिप्लिन को मेंटेन करना। सेकंड बोल रहे हैं only national and state parties can have their own whip in the parliament. बोले केवल केवल और केवल नेशनल और स्टेट पार्टी नहीं, सभी पार्टीज के अपने विप होती है, ऐसा नहीं है केवल नेशनल और स्टेट पार्टीज का ही अपना विप हो सकता है। तो ये स्टेटमेंट क्या रॉन्ग है।
थर्ड बोले political party has the constitutional right to issue a whip to its legislature. तो ये स्टेटमेंट क्या है, बिल्कुल सही है कि भाई पॉलिटिकल पार्टी, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी होता है उसका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, क्योंकि देखो आप अब अभी बात होगी ना, टेंथ शेड्यूल ऐड कर दिया गया कॉन्स्टिट्यूशन में 1985 में, फिफ्टी सेकंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के through, fifty second constitutional constitutional amendment act के थ्रू 1985 में टेंथ शेड्यूल ऐड कर दिया गया, जिसमें ये बोला गया कि भाई आ, आ, अगर आप विप के अकॉर्डिंग आप पार्टी लाइन पे वोट नहीं करते हो तो आपको हाउस से सस्पेंड किया जा सकता है, डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। तो ध्यान रखना, तो डिस्क्वालीफाई आप हो सकते हो अगर आप विप के अकॉर्डिंग वोट नहीं करते हो, तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट भी है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो हमें बतानी करेक्ट स्टेटमेंट कौन से है, तो first and third statement correct है, दो स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है, एक स्टेटमेंट हमारी इसके बारे में क्या है, रॉन्ग है, किसके बारे में, विप के बारे में, ठीक है। और पहले तो मतलब ये जो क्या बोले टेंथ शेड्यूल के अंडर जो क्या बोलते हैं इनका जो भी चेयरमैन होते थे हाउस के जो चेयरमैन होते थे उनका डिसीजन फाइनल होता था। लेकिन बाद में 1993 में भाई कि ये बोल दिया कि भाई की हो तो होलन की, की हो तो होलो हन केस आपने सुना होगा, उसमें क्या बोला गया कि नहीं भाई कि इनका डिसीजन फाइनल नहीं होगा, हाई कोर्ट भी इसमें इंक्वायर कर सकते हैं, वो भी जुडिशियल रिव्यू कर सकते हैं स्पीकर के डिसीजन का। तो ऐसा नहीं है कि केवल उन्हीं का डिसीजन फाइनल होगा, क्योंकि समटाइम्स क्या करते हैं वो पार्टी लाइन्स पे या फिर पार्टीशन सिर्फ दिखा देते हैं मतलब अपनी उन चीज़ों में, ठीक है, डिस्क्वालिफिकेशन में। लेकिन फिर भी क्या ही हो रहा है, फिर भी तो <clears throat> मिसयूज ही हो रहा है इस चीज़ का, है ना। जैसे कि आपने देखा होगा महाराष्ट्र में, है ना, क्या ही हुआ, तो एंटी डिफेक्शन लॉ को तो बिल्कुल ही मतलब परकच्छे उड़ गए वहाँ पे, तो इसके तो कुछ हुआ तो हो मतलब हो तो रहा नहीं है, ये भी लगभग इनफेक्टिव ही हो गया, क्योंकि भाई इतने सारे मेंबर्स जाके दूसरी पार्टी में मिल रहे हैं और जो जो पार्टी छोड़ रहे हैं उन्हीं को मेन पार्टी का दर्जा दे दिया जा रहा है, क्या ही चल रहा है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 63 आंसर हो गया बी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कौन सा है, सीवीसी के बारे में बताना है। अभी हमने पढ़ा यूपीएससी के बारे में, देखो पढ़ा पढ़ रहे थे ना यूपीएससी के बारे में, उसमें बताया कि भाई सीवीसी के आने से इसका रोल काफी कम हो गया। तो ये बताना है कि पहले दो स्टेटमेंट सीवीसी के बारे में बोल रखे हैं। सीवीसी के बारे में क्या है, सबसे पहले it was established under prevention of corruption act 1988। बोले ये एक्ट के अंडर एस्टेब्लिश हुई है। दूसरी जो देखो पहली बात तो ये पहले किसी एक्ट के अंडर एस्टेब्लिश नहीं हुई थी, ठीक है। ये कमीशन बैठा था ऑन प्रिवेंशन ऑफ करप्शन, जैसे कि संथानम कमीशन, ठीक है, उसके रिकमेंडेशन पे बैठी थी, कोई एक्ट नहीं आया था उस टाइम पे, ठीक है। बाद में सीवीसी एक्ट आया 2003 में, जिसमें इसको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस प्रोवाइड किया गया, तो मतलब सॉरी स्टेटूटरी स्टेटस प्रोवाइड किया गया, कॉन्स्टिट्यूशनल बोल रही हूँ। तो बाद में एक्ट आया, इसमें ये नहीं एस्टेब्लिश की गई थी, तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है। सेकंड बोल रहे हैं the committee on prevention of corruption headed by Santhanam has, बिल्कुल इन्होंने रिकमेंड किया था इसके मतलब बनने के लिए, तो सेकंड स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो हाँ फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग होते हैं, डायरेक्ट हमारा आंसर क्या आ जाता है डी, ठीक है। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा ये वाला क्वेश्चन, ठीक है, आसान क्वेश्चन था, ध्यान रखना इसको। और सीवीसी की ना एक चीज़ ध्यान रखना, सीवीसी की लगभग चीज़ें यूपीएससी जैसी हैं, ठीक है, उनके मेंबर्स को कैसे हटाया जाएगा, उनकी सैलरी अलाउंस कैसी होंगी, सीवीसी के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे हैं आप सभी को पता होगा, दिल्ली में ही इनके हेडक्वार्टर्स है। रिपोर्ट किसको देते हैं, जो जैसे यूपीएससी प्रेसिडेंट को देते हैं, ठीक है। सीवीसी एक्ट आया था, स्टैट्यूटरी बॉडी ये वो कब बनी, इनके इनका टाइम पीरियड कितना होता है, फोर इस टू सिक्सटी फाइव, जबकि यूपीएससी का कितना था, फाइव इस टू सिक्सटी फाइव, अभी देखा था ना हमने, ध्यान रखना इसको।
Five is to sixty five नहीं, six is to sixty sixty five, कितना? Six is to sixty five, ठीक है। तो ये four is to sixty five है, ये थोड़ा टाइम पीरियड में थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक है। यूपीएससी वाले छः साल तक और ये सीवीसी वाले चार साल तक अपॉइंट होते हैं, बस इतना कुछ कुछ ध्यान रखना, बस मोटा मोटा ध्यान रखना है डिफरेंसेस, ठीक है। तो ये सीवीसी का हो जाता है हमारा कंप्लीट। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर, आंसर हो गया डी। आ जाते हैं नेक्स्ट पे, नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, सिक्सटी फाइव, अरे एक मिनट, 65 हमारा एनसीएससी के बारे में, इंपॉर्टेंट बॉडी है एनसीएससी। सबसे पहले बोल रहे हैं इसमें एक चेयरपर्सन होते हैं, कुछ अदर मेंबर्स होते हैं जिनको प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं अपने हैंड एंड सील के अंदर। बिल्कुल ये रिव्यू और मॉनिटर करती है जो भी रिजर्वेशन पॉलिसी होती है वो कैसे इंप्लीमेंट हो रही है, बिल्कुल। तो दोनों स्टेटमेंट सही है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है सी। इंपॉर्टेंट बॉडी है एनसीएससी, मतलब एससी एसटी के जितने भी मतलब राइट्स हैं उनको वो करती है, देखती है, इंप्लीमेंट करवाती है, ठीक है। तो और इसमें ऐसा नहीं है कि केवल चेयरपर्सन और मेंबर्स, एक वाइस चेयरपर्सन भी होते हैं <clears throat> चेयरपर्सन, वाइस चेयरपर्सन और तीन मेंबर्स इसमें अपॉइंट होते हैं, लगभग पांच मेंबर्स होते हैं इसमें, ठीक है, ध्यान रखना। तो जितने भी मेंबर्स होते हैं इनको प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं under hand hand and seal. और इक्कीस आर्टिकल के अंडर आता है एनसीएससी, आर्टिकल थ्री थर्टी एट के अंडर, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले तो S C S T O B C हर चीज़ का एनसीएससी देखता था, इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना। पहले एनसीएससी हर चीज़ को देखता था, लेकिन फिर 2004 में अमेंडमेंट हुआ, eighty ninth constitutional amendment act. कौन सा हुआ, एटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट हुआ 2003 2004 में। उसमें क्या हुआ, दो में बट गया, मतलब एनसीएससी अलग हो, एनसीएससी अलग हो गया, एनसीएसटी अलग हो गया। तो ये एनसीएससी और एनसीएसटी ये अलग अलग body company, national commission for schedule tribe, national commission for schedule caste, ये अलग अलग कमीशन बन गए। और ये कब बने, 2004 के आसपास बने। और क्या नाम लेते हैं, एनसीएससी आर्टिकल 338 के अंडर रख दिया गया। एनसीएसटी जो है वो three S C three thirty eight, S T three thirty eight A के अंडर रख दिया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, थ्री थर्टी एट ए के अंडर रख दिया गया, ठीक है। तो एनसीएसटी इसके अंडर रख दिया गया, ये इसके अंडर रख दिया गया। कौन कौन किसको अपॉइंट करता है वो मैंने बता दिया था, ठीक है, किस किस आर्टिकल के अकॉर्डिंग अपॉइंट होते हैं, ये कितने साल के लिए। देखो दोनों ही मतलब एक एक और बॉडी थी, आप आपने नाम सुना होगा OBC, national commission for backward commission, ठीक है, इनकी भी ये सेम ही चीजें हैं। मतलब ये किसके, नेशनल कमीशन फॉर बीसी किसके अंडर बने हैं, आर्टिकल 338 बी के अंडर, ठीक है। तो 338 ए के अंडर है S C B, sorry sorry 338 में है, केवल 338 में है एस सी, 338 ए में है एस टी, और बी सी किसमें है, 338 बी में। बहुत इंपॉर्टेंट है ये ध्यान रखना। और इनको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस कब दिया गया है, वैसे एनसीबीसी बना था 1992 में, कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस इसको दिया गया कब, one zero second constitutional amendment act अभी हुआ था रिसेंटली 2018 में, ठीक है, तब इनको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस प्रोवाइड किया गया। जितने भी अब अभी मेंबर्स की बात आ जाती है, ठीक है, कितने मेंबर्स होते हैं, चेयरपर्सन होते हैं, वाइस चेयरपर्सन होते हैं, तीन मेंबर्स और अपॉइंट होते हैं, कितने साल के लिए अपॉइंट होते हैं, ये सारों की बात चल रही है, एनसीबीसी की भी, एसटी की भी और एससी की भी, ठीक है, ध्यान रखना। ये कितने साल के लिए अपॉइंट होते हैं, तीन साल के लिए अपॉइंट होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, तीन साल के लिए अपॉइंट होते हैं। क्या कितने साल के, तीन साल के लिए अपॉइंट होते हैं, क्या रीअपॉइंट हो सकते हैं? दो टर्म से ज़्यादा ये मतलब अपॉइंट नहीं हो सकते, ध्यान रखना। मैक्सिमम और दो टर्म से ये अपॉइंट हो सकते हैं, मैक्सिमम एक बार में तीन साल के लिए अपॉइंट होते हैं, दो टर्म्स के लिए अपॉइंट हो सकते हैं। इसके अलावा अगर बात करें एससी की, एनसीएससी की, एंग्लो इंडियन के जो केसेस हैं वो भी एनसीएससी देखती है, ध्यान रखना। पहले तो एसटी के भी देखती थी, बीसी के भी देखती थी, लेकिन अब ये अलग हो गए तो एंग्लो इंडियंस के केसेस को एनसीएससी देखती है, ध्यान रखना, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन कंप्लीट, सारी चीज़ें हो गई हमारी इसके बारे में। तो मेरे ख्याल से आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी क्या क्या चीज़ें इसके बारे में। तो एनसीएससी आराम से था क्वेश्चन, तो ये हो जाता हमारा करेक्ट आंसर हो गया सी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एनडीएमए के चेयरमैन कौन है? भाई ये मैं क्वेश्चन करा चुकी हूँ, अब ये गलत मत करना, ये स्पेशल क्वेश्चन भी आया था, पीएम किस किस के चेयरमैन है, तो एनडीएमए के चेयरमैन कौन है? पीएम। इसका ये क्वेश्चन किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए, वो गलत हो रहा है ना तो चुल्लू भर पानी में डूब जाओ तुम सारे जाके। फिर है सबसे पहले है बेनामी transaction prohibition act 1988 is one of the initiative by government of India to curb incidence of corruption. तो आप सभी को पता है बेनामी ट्रांजैक्शन एक्ट करप्शन को रोकने के लिए आया होगा। सेकंड बोले कोई भी ग्लोबल इनिशिएटिव नहीं है जो करप्शन के लिए लीगली बाइंड करता हो सिग्नेटरी, जिसको ऐसा नहीं है, ग्लोबल कन्वेंशन है, आपने नाम सुना होगा UN convention on UN convention against corruption, UN convention against corruption, ठीक है, ध्यान रखना इसको, वन सेकेंड। तो भाई ये कब आया था? 2002 में आया था, 2005 के अप्रोक्स ये फोर्स में आया था, ठीक है। तो 2005 में ये फोर्स में आया था, मैंने बता दिया ये क्या है, लीगली बाइंडिंग प्रोविजन है, ठीक है, ये आपको पता चल गया। तो बेनामी ट्रांजैक्शन एक्ट के बारे में मेरे ख्याल से आपको पता चल गया होगा, और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 2016 में इसमें अमेंडमेंट हुआ था और 2017 पे, पे इस पे क्वेश्चन भी आया हुआ है, ठीक है, ध्यान रखना। बेनामी ट्रांजैक्शन है तो मान लो कि आपके अगर आपके पास मिल गई तो आपको फाइन कितना लगाया जाएगा, जितने भी मार्केट वैल्यू उसका 25%, जो भी प्रॉपर्टी का मार्केट वैल्यू उसका 25% तक आप पे फाइन लग सकता है, ध्यान रखना। तो ये है हमारा बेनामी ट्रांजैक्शन है। क्वेश्चन नंबर 67, सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, तो हमें करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है, ए। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कोऑपरेटिव सोसाइटीज के बारे में। कोऑपरेटिव सोसाइटीज के बारे में बोल रहे हैं कि जो नंबर ऑफ डायरेक्टर्स हैं बोर्ड पे वो 21 से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। बिल्कुल ये ध्यान रखना कोऑपरेटिव सोसाइटीज के बारे में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि 21 से ज़्यादा उसमें बोर्ड में डायरेक्टर्स नहीं होने चाहिए। सेकंड बोल रहे हैं 27% of total seats on the board of every cooperative have to be reserve for backward classes. देखो बैकवर्ड क्लासेस का रिजर्वेशन के लिए कोई चीज़ नहीं है यहाँ पे, एस सी, एस टी और वुमेन इनके लिए तो फिर भी बोला गया है कि 1 और 2 सीट्स इतनी होनी चाहिए, मतलब वुमेन के लिए होनी चाहिए 1 एक आधी सीट जो है एस सी, एस टी के लिए होनी चाहिए, बैकवर्ड क्लासेस के लिए कोई चीज़ नहीं बोली गई, और वो भी 27% रिजर्वेशन नहीं, नहीं बोला गया है। तो सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, तो हमें बतानी करेक्ट स्टेटमेंट, तो फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है, ए, ठीक है। तो ये है हमारा किसके बारे में, कोऑपरेटिव सोसाइटीज के बारे में। कोऑपरेटिव सोसाइटीज किस एक्ट के अकॉर्डिंग आई थी, आप सभी को पता होगा नाइन्टी सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के अंडर आई थी। कहाँ कहाँ पे इंक्लूडेड की गई थी, तो आप सभी को पता है कोऑपरेटिव सोसाइटीज भाई आर्टिकल 19 में भी इंक्लूडेड की गई थी।
आर्टिकल 43 में मतलब डीपीएसपी में 43 बी में भी इंक्लूड की गई थी। और इसके अलावा और कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को कहाँ पे ऐड किया गया था, जल्दी बताओ, और कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को कहाँ पे ऐड किया गया था, मतलब जो भी टू फोर मतलब अलग पार्ट बना दिया गया था, part nine B, part nine A, part nine two, part nine B, ठीक है, ये पार्ट बता दिया गया था। तो उसमें इनको जेड एच से जेड टी या वहाँ तक इनको मतलब इंक्लूड कर दिया गया था, ठीक है। तो यही है भाई इसके बारे में मेन तो। और क्या है, और तो भाई 2021 में इसकी एक कोऑपरेशन मिनिस्ट्री बना दी गई है, अलग से मिनिस्ट्री एस्टेब्लिश की दी गई है, तो 2021 में उसको एस्टेब्लिश किया गया है उस मिनिस्ट्री को। और क्या नाम लेते हैं, कितने साल के लिए अपॉइंट होंगे, याद रखना पाँच साल के लिए अपॉइंट होंगे, ठीक है। कितने साल के लिए अपॉइंट होंगे, पाँच साल के जो भी इलेक्शन मतलब अपॉइंट होते हैं। रिजर्वेशन मैंने बताया था one seat S C S T को देनी है, दो वुमेन्स को देनी है, कुछ ऐसा है, ठीक है। तो बैकवर्ड क्लासेस के लिए तो कुछ है नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट हमारा आंसर हो जाता है ए। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्राइब्स के बारे में, शेड्यूल्ड ट्राइब्स के बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले बोले the constitution does not define the criteria for recognition of ST. बोले कॉन्स्टिट्यूशन में कोई क्राइटेरिया नहीं बताया गया है कि हमें एसटी को कैसे मतलब रिकॉग्नाइज करें, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। ये स्टेटमेंट हमारी क्या दे रखी है, बिल्कुल सही दे रखी है। ये जरूर दे रखा है कि भाई एसटी को स्टेटस देना कैसे, ये नहीं लिख रखा है कि एसटी को पहचाना कैसे जाएगा, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड बोल रहे हैं कि article 342 of the constitution STs are tribe declared by parliament through a public notification. बोले कि एसटी ऐसी ट्राइब होती हैं जो पार्लियामेंट डिक्लेयर करती है थ्रू पब्लिक नोटिफिकेशन। तो आर्टिकल 342 में कौन डिसाइड करता है, पार्लियामेंट नहीं, प्रेसिडेंट डिसाइड करते हैं कि कौन सी एसटी होगी, ठीक है। तो पार्लियामेंट नहीं, प्रेसिडेंट डिसाइड करते हैं कि कौन सी डिक्लेयर करनी है एसटी। तो ये स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है कि भाई पार्लियामेंट डिक्लेयर करते हैं, नहीं, प्रेसिडेंट डिक्लेयर करते हैं कि कौन होगी 342 के अकॉर्डिंग। और फिर बोल रहे हैं हमारी third statement, Punjab and Haryana are the only state which do not have any ST. तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, पंजाब और हरियाणा है ऐसे स्टेट हैं जहाँ पे मतलब कोई भी एसटी नहीं है। इसके अलावा और भी हैं जैसे कि दिल्ली हो गई, चंडीगढ़ हो गई, पौंडीचेरी हो गई, यहाँ पे भी ट्राइब नहीं है, लेकिन ये यूटीज में आ गई, ठीक है। तो ध्यान रखना, तो स्टेट्स तो ओनली पंजाब एंड हरियाणा ही है, तो बिल्कुल Punjab and Haryana are the only states which do not have ST. Third statement सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, सेकंड स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है एसटी के बारे में। तो हमें बताने करेक्ट स्टेटमेंट दिख रही है, तो दो स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है और एक स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, किसके बारे में, एसटी के बारे में। मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आ गया होगा एसटी के बारे में, ठीक है। बहुत सारी कमेटीज भी बैठी हैं इन, इनके लिए कि मतलब कैसे एसटी मतलब डिफाइन करें, उसके लिए क्राइटेरिया बताओ। कॉन्स्टिट्यूशन में तो नहीं बताया, लेकिन बहुत सारी कमेटीज बैठी हैं, जैसे कि आपने नाम सुना होगा, एक तो लोकुर कमेटी का नाम सुना होगा, ये भी उसके लिए बैठी थी। भूरिया कमेटी का नाम सुना होगा, वो भी बैठी थी। जाजा कमेटी का नाम सुना होगा, जाजा, ठीक है। तो लोकुर, भूरिया, जाजा कमेटी ये मेनली किसके लिए बैठी है भाई, एसटी को कैसे रिकॉग्नाइज किया जाए उसके लिए ही बैठी है। अभी रिसेंटली हट्टी ट्राइब को एसटी एसटी स्टेटस दिया गया ना, Hatti tribe of Himachal, Hatti tribe को एसटी का स्टेटस दिया गया, इसलिए ये भी न्यूज में थी। तो क्वेश्चन नंबर 69 हमारा आंसर क्या हो जाता है, बी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 70, क्वेश्चन नंबर 70।
आ, आ, हाँ, antiquities and art treasures act of 1972 के बारे में बताना है। बोले कि एंटीक्विटी ऐसा आर्टिकल होता है जो 500 साल, कम से कम 500 साल पुराना होना चाहिए, नहीं कम से कम कितना 100 साल पुराना होना चाहिए, उसको बोलते हैं एंटीक्विटी। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। अगर कोई रिटर्न में रिकॉर्ड है जैसे कि scientific, historical, literary, aesthetic value है उसकी, तो वो कम से कम 75 साल पुराना होना चाहिए, बिल्कुल ये 75 साल होना चाहिए अगर कोई मैन्युस्क्रिप्ट है तो। थर्ड बोल रहे हैं there is no need for compulsory registration of notified categories of antiquity अगर if they are 500 years old, बिल्कुल अगर कोई 500 साल से भी ज़्यादा पुरानी है तो उसको रजिस्ट्रेशन की भी रिक्वायरमेंट नहीं है उसमें इंक्लूड करने के लिए एंटीक्विटीज में। तो सेकंड एंड थर्ड स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो हमें करेक्ट बतानी है, तो करेक्ट हमारा क्या आंसर हो गया ए, ठीक है। तो भाई हमारा ए आंसर कैसे हो गया, फर्स्ट तो रॉन्ग ही है, फर्स्ट आंसर रॉन्ग है भाई, तो आंसर क्या हो गया सी, ठीक है। दो स्टेटमेंट सही है और दो स्टेटमेंट सही कौन से, सेकंड एंड थर्ड स्टेटमेंट सही है और ये हमारी रॉन्ग है, ठीक है। एंटीक्विटीज में मेनली क्या आता है आप सभी को पता है, एंटीक्विटीज में तो भाई कुछ भी आ सकता है, मतलब किसी भी टाइप का आर्ट, क्राफ्ट, लिटरेचर, कोई भी चीज़ हो वो सौ साल से पुरानी होनी चाहिए तो वो एंटीक्विटीज में आ जाएगी। पचहत्तर साल पुरानी हो अगर मैन्युस्क्रिप्ट हो तो पचहत्तर साल पुराना भी चल जाएगा। आ, और अभी न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि भाई बहुत सारी एंटीक्विटीज लगभग अगर हम बात करें साढ़े चार सौ अप्रोक्स 486 के आसपास हमारी एंटीक्विटीज जो है वो लॉस्ट हो गई हैं, मतलब बहुत सारी खो गई हैं, मिस हो गई हैं, 1947 से इतनी हमारी लॉस्ट हो गई हैं। ये बताया ना कि लाइसेंस लेने की रिक्वायरमेंट नहीं है, कंपलसरी रजिस्ट्रेशन। देखो इनके लिए लाइसेंस मिलता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इनको लाइसेंस कौन ग्रांट करता है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो एंटीक्विटीज होती है उनको लाइसेंस ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे देता है। हम बहुत देखो इतनी तो हमारी खो गई है, बहुत सारी को तो हम वापस लेके आ गए हैं 2014 से। 2014 से हम 292 एंटीक्विटीज को वापस ले आए हैं, कितने 292। और जबकि अगर 1976 से लेके 2013 तक की बात करें तब कितनी आई थी, ओनली 13 आई थी, तब ओनली 13 वापस आई थी। और अब हम कितने ले आए हैं, 292 एंटीक्विटीज को वापस ले आए हैं। मैक्सिमम कहाँ पे खोई हुई है, मैक्स मैक्सिमम अगर खोई हुई की बात करें तो वो है एमपी में, ठीक है। मैक्सिमम खोई हुई एंटीक्विटीज की बात करें वो कहाँ पे, एमपी में। तो मेरे ख्याल से आपको पता चल गया होगा। तो क्वेश्चन नंबर 70 हमारे एंटीक्विटीज के बारे में, सेकंड स्टेटमेंट सही है, थर्ड स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है सी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, वाइकोम सत्याग्रह के बारे में आपने बताना है। वाइकोम सबसे पहले बोल रहे हैं it is the movement against untouchability and caste discrimination which became violent in. देखो वाइकोम सत्याग्रह में गांधी जी भी गए थे, तो याद रखना ये सत्याग्रह कभी भी वॉयलेंट नहीं हुआ था, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है कि ये वॉयलेंट हो गया था। ये बिल्कुल अनटचेबिलिटी का था, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन के अगेंस्ट था, लेकिन ये वॉयलेंट नहीं हुआ था, ठीक है। Second, the movement resulted in passage of temple entry proclamation act 1936। बिल्कुल इस ये मूवमेंट बाद में सक्सेसफुल हुआ और 1936 में temple entry proclamation act sign हुआ, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। थर्ड बोल रहे हैं कि रमास्वामी जो थे, ईवी रमास्वामी, उन्होंने लीडरशिप प्रोवाइड की, बिल्कुल इन्होंने भी लीडरशिप प्रोवाइड की। तो सेकंड एंड थर्ड स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है बी। बहुत इंपॉर्टेंट है, किसके बारे में, <coughs> वाइकोम सत्याग्रह के बारे में।
तो इसमें आपको पता है, आप, आपको पता होगा इसमें और क्या पता होगा, ट्रेवनकोर, ट्रेवनकोर एक प्रिंसली स्टेट थी, वहाँ पे एक बहुत मतलब राजा का रूल था, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन चलता था, लोअर कास्ट के साथ काफ़ी ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन किया जाता था, उनको टच भी नहीं किया जाता था। लोअर कास्ट में कौन कौन आते थे, काफ़ी सारी ट्राइब्स आती थी, जैसे कि इजावाज, ये लोअर कास्ट थी वहाँ की, ठीक है, पुलायाज, पुलायाज, इजावाज, ये लोअर कास्ट होती थी वहाँ की, ठीक है। तो इन पे इनको तो अनटचेबल या फिर नैयर्स भी बात कर सक बात कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारी लोअर कास्ट होती थी, तो ये वहाँ पे बिल्कुल भी ना तो रोड पे चल सकती थी, रोड पे चलने और टेंपल में तो एंट्री कर ही नहीं सकती थी, रोड पे भी नहीं चल सकती थी। फिर उन्होंने सबसे पहले क्या किया, रोड पे चलना स्टार्ट किया, मतलब जो इस ऑर्डर को प्रोहिबिट करते हैं, जो पब्लिक रोड्स हैं, पब्लिक रोड्स हैं उन पे इन्होंने चल के मतलब इस रूल को तोड़ा सबसे पहले। फिर इनको बहुत सारे को अरेस्ट भी कर लिया गया, बहुत सारे इसके मतलब ये क्या बोलते हैं लीडर भी बने, जैसे कि अभी रमा स्वामी की बात है, और भी बहुत सारे लोग थे। मतलब 1923 में हुआ था स्टार्ट ये, 1924 में ई वी रमा स्वामी आ गए थे, जो इनकी मतलब लीडरशिप उन्होंने ले ली थी। इसीलिए मतलब जो ई वी रमास्वामी को वाइकोम हीरो के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि वहाँ के हीरो यही थे, इन्होंने लीडरशिप ली थी। और भी बहुत सारे मेंबर्स इसके साथ एसोसिएटेड थे, जैसे कि आपने माधवन का नाम सुना होगा, टी के माधवन, M A D H A V N, ठीक है, टी माधवन, ये भी मतलब ये भी इसी के साथ एसोसिएटेड थे, इंपॉर्टेंट है याद रखना, इंपॉर्टेंट नाम है माधवन केलाप्पन, माधवन केलाप्पन, ठीक है, मेनन, के के मेनन, और इसके अलावा महात्मा गांधी भी 1925 में यहाँ पे विजिट किया था इसी प्रोटेस्ट के लिए, 1925 में महात्मा गांधी ने विजिट किया था, कभी भी ये वो नहीं हुआ था। और बाद में फिर क्या हो गया था, 1936 में temple entry proclamation act sign किया गया था, जो जो ट्रेवनकोर के राजा हैं उन्होंने साइन कर लिया था वो, और फिर जो भी अनटचेबल्स वगैरह हैं उनको भी मतलब वहाँ का राइट दे दिया गया था कि भाई आप भी टेम्पल एंट्री कर सकते हो, पब्लिक रोड्स पे चल सकते हो। थोड़ा डिस्क्रिमिनेशन लो के अकॉर्डिंग कम हो गया, लेकिन सोसाइटी में आने में तो बहुत टाइम लग जाता, तो वो आया होगा लेट, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 71 हमारा आंसर हो जाता है बी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आ, आ, क्या बतानी है, महारत्ना स्टेटस को एलोकेट करना है हमें, ठीक है, महारत्ना स्टेटस को एलोकेट करना है तो उसके बारे में बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले है हमारा क्या, सबसे पहले है कि क्या कौन कौन सी कंडीशन है जब आपको महारत्ना स्टेटस मिल सकता है। तो सबसे पहले होता है ये मिनी रत्ना, फिर होता है नवरत्ना, फिर होता है महारत्ना। महारत्ना तो सबसे बड़ी होती है, इसमें है ना, इस, इसमें तीन चीजें होती हैं, ठीक है। एक मिनट रुक जाओ, क्या होती है इसमें, पी डब्ल्यू टी मतलब प्रॉफिट जो है आपका 5000 करोड़ से ज़्यादा होना चाहिए, वर्थ जो है आपकी 15,000 करोड़ से ज़्यादा होनी चाहिए, और जो टर्नओवर है वो 25,000 करोड़ से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है, ऐसा कुछ है। तो अब ये देखो, सबसे पहले देखो जो मिनी रत्ना वन कैटेगरी में होंगे ना वो नवरत्ना बनने के लायक होंगे, ठीक है, तो वो महारत्ना बनने के नहीं, नवरत्ना बनने के लायक होंगे, तो ये नवरत्ना की कैटेगरी है। सेकंड बोल रहे हैं इंडियन स्टॉक एक्सचेंज में वो लिस्टेड होने चाहिए जिनका minimum prescribe public share holding होनी चाहिए, सेबी रेगुलेशन के अकॉर्डिंग बिल्कुल होनी चाहिए भाई। थर्ड बोल रहे हैं कि एवरेज एनुअल टर्नओवर कितना होना चाहिए, 15,000 करोड़ से ज़्यादा। देखो अभी मैंने बताया पी डब्ल्यू टी याद रख लो, 5 15 25, ठीक है, टर्नओवर कितना होना चाहिए, 25,000 करोड़ से ज़्यादा होना चाहिए। तो ऐसा नहीं है कि मतलब 15,000 करोड़ से ज़्यादा नहीं, 25,000 करोड़ से ज़्यादा टर्नओवर होना चाहिए।
फोर्थ बोले हैं should have significant global presence, बिल्कुल महारत्ना तभी होगी जब उसका सिग्निफिकेंट ग्लोबल प्रेजेंस होगा, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। देखो और चीजें तो मैंने बता दी, ये जो ये स्टैटिक्स है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो महारत्ना बनने के लिए क्या क्या चाहिए, तो पी डब्ल्यू टी, ठीक है, ध्यान रखना पी डब्ल्यू टी, प्रॉफिट कितना चाहिए पाँच हजार करोड़ से ज्यादा, वर्थ कितनी होनी चाहिए उनकी पंद्रह हजार करोड़ से ज्यादा, और टर्नओवर कितना होना चाहिए पच्चीस हजार करोड़ से ज्यादा। तो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू हमारे दो स्टेटमेंट सही हैं, एक स्टेटमेंट हमारी दो स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो हमें बताना है आ, कौन से क्राइटेरिया है, तो इनमें से तो केवल दो ही क्राइटेरिया हैं जो हमें रिक्वायर्ड है मतलब महारत्ना बनने की, ठीक है। स्टॉक एक्सचेंज का हो गया, ग्लोबल प्रेजेंस का हो गया, ये हो गया, हमारी सारी चीजें होगी। और पहले उसके पास नवरत्ना का स्टेटस होना चाहिए, ठीक है, ये तो है ही साथ में, इसमें साथ में एक और होना चाहिए, उसके पास मिनी रत्ना नहीं, उसके पास नवरत्ना का स्टेटस होना चाहिए। देखो नवरत्ना बनने के लिए पहले महारत्ना वन का स्टेटस होना चाहिए, ठीक है। पहले महारत्ना, महारत्ना वन और महारत्ना, महारत्ना भी दो टाइप के होते हैं, महारत्ना वन महारत्ना टू। सबसे पहले आपके पास महारत्ना वन का स्टेटस होना चाहिए, महारत्ना वन से आप नवरत्ना में जाओगे, जब नवरत्ना का स्टेटस मिल जाएगा तब आप जो बहुत, बहुत बड़े हो जाओगे तब आप महारत्ना में जाओगे। तो आपके पास मिनी रत्ना नहीं, आपके पास नवरत्ना का स्टेटस होना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू हमारा आंसर है बी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अटॉर्नी जनरल। भाई मैं एक क्वेश्चन करवा चुकी हूँ, अब मैं नहीं करवाऊंगी ये, ठीक है, फिर मेरे को मत बोलना। अटॉर्नी जनरल सबसे पहले बोले हाईएस्ट लॉ ऑफिसर होते हैं कंट्री के, बिल्कुल होते हैं। He is not debarred from private legal practice, आप सभी को पता है बिल्कुल भी डिबार्ड नहीं, प्राइवेट लीगल प्रैक्टिस कर सकते हैं। He should not defend the accused in criminal cases without permission of government of India. तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है भाई, क्रिमिनल केसेस को ये जो डिफेंड करेंगे तो परमिशन लेंगे ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से, ऐसा नहीं है उनकी परमिशन के बिना कर सकते हैं। ये स्टेटमेंट हमारी क्या है, बिल्कुल सही है, ठीक है। और किस आर्टिकल के अकॉर्डिंग अपॉइंट होते हैं, आर्टिकल 76 के अकॉर्डिंग अपॉइंट होते हैं। मैंने बताया था आर्टिकल वन सिक्सटी फाइव के अकॉर्डिंग एडवोकेट जनरल अपॉइंट होते हैं, ये है अटॉर्नी जनरल, ठीक है। आर्टिकल 76 के अकॉर्डिंग अपॉइंट होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन सॉलिसिटर जनरल का इसमें कोई रोल नहीं है यहाँ पे अपॉइंट होने का, ठीक है। केवल अटॉर्नी जनरल के बारे में ये आर्टिकल दिया गया। प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, हैंड एंड सील के अंडर अपॉइंट करते हैं, ठीक है। और कौन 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 अपॉइंट हो सकता है, जो सुप्रीम कोर्ट जज बनने के लायक हो वो पर्सन जो है वो अटॉर्नी जनरल बन सकता है। सुप्रीम कोर्ट का जज कौन बन सकता है, सिटीजन ऑफ इंडिया, ये वो एमिनेंट जूरिस्ट, जो भी कंडीशन है वो सारी चीज़ें, ठीक है। मैंने पहले पहले भी मैं बता चुकी हूँ। इनको राइट टू स्पीक होता है, वोट मतलब बोलने का अधिकार, प्रोसीडिंग्स में टेक पार्ट करने का अधिकार पार्लियामेंट में, लेकिन याद रखना ये वोट नहीं कर सकते पार्लियामेंट में, इनको वोटिंग का अधिकार नहीं होता। और सारी पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस जो एमपी वगैरह की होती हैं वो इनकी भी होती हैं। क्या गवर्नमेंट सर्वेंट की कैटेगरी में आते हैं? बिल्कुल भी नहीं, गवर्नमेंट सर्वेंट की कैटेगरी में भी नहीं आते हैं, ध्यान रखना इसको, ये गवर्नमेंट सर्वेंट्स की कैटेगरी में भी नहीं आते हैं, ठीक है, गवर्नमेंट सर्वेंट की कैटेगरी में भी नहीं आते हैं। टर्म कोई फिक्स नहीं होती इनकी, ठीक है, टर्म कोई फिक्स नहीं होती। जब नॉर्मल सेंट्रल गवर्नमेंट जब रिजाइन करती है तो ये भी कर देती है। तो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर ये, ठीक है। इनको रिमूवल को, कोई भी कर सकता है, कोई प्रोसीजर नहीं दिया गया रिमूवल का भी। तो क्वेश्चन नंबर 73 मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा, तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है, तो हमें बताना है करेक्ट स्टेटमेंट, तो आपको दिख रही है करेक्ट स्टेटमेंट, तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है सी, ठीक है। तो आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा किसके बारे में, तीन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दे रखी है उनके बारे में। एक है देब्रीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, एक है चिन्नार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, एक है अमचांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। देखो जो अमचांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो कहाँ पे है, याद रखना असम में है। वो कहाँ पे, असम में, बहुत इंपॉर्टेंट है। अमचांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे, असम में है, बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर है हमारे चिन्नार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, चिन्नार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे, केरला में है, ठीक है। चिन्नार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे, केरला में। और देब्रीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये उड़ीसा में है, ये सही है, ठीक है। तो ये उड़ीसा में है, तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है। तो हमारा आंसर क्या हो जाता है, सी, क्योंकि हमसे पूछा था करेक्टली मैच्ड पेयर कौन सा है, तो हमारा आंसर क्या हो गया, सी, ठीक है। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। और यहाँ पे नोट करेक्ट लिखा होता तो सेकंड एंड थर्ड आंसर होता है इसका, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्या पूछा गया है, डेब्रीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे, उड़ीसा में, चिन्नार कहाँ पे, केरला में, और अमचांग कहाँ पे, असम में, बहुत इंपॉर्टेंट है। अमचांग असम में है, चिन्नार केरला में है, देब्रीगढ़ कहाँ पे, उड़ीसा में। तो क्वेश्चन नंबर 74 आंसर हो जाता है सी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा हिंदू सक्सेशन एक्ट के बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले ये अप्लाई होता है हर एक पे जो मुस्लिम, क्रिश्चियन, पारसी या जूस नहीं है, बिल्कुल आप सभी को पता है हिंदूज पे अप्लाई होता है, सिख्स, बुद्धिस्ट, जैन्स, इन सब पे अप्लाई होता है, बिल्कुल जो ये नहीं है उन सब पे अप्लाई होता है। सेकंड बोल रहे हैं women from STs are excluded to be recognised as legal heir even after the amendment in 2005। बिल्कुल ये स्टेटमेंट सही दे रखी है कि भाई वैसे तो वुमेन को राइट दे दिया गया, मतलब हिंदू सक्सेशन एक्ट में पहले तो वुमेन्स को राइट नहीं थे, 2005 में अमेंडमेंट किया गया जिसमें वुमेन को भी इक्वल राइट्स दिए गए प्रॉपर्टी में, लेकिन वहाँ पे भी एसटी वाली जो वुमेन्स है, एसटी की वुमेन्स को वहाँ पे भी इक्वालिटी का राइट नहीं दिया गया, वहाँ पे वे प्रॉपर्टी जो है वो होल्ड नहीं कर सकती। तो ध्यान रखना, बिल्कुल सही स्टेटमेंट दे रखी है कि एसटी की वुमेन अभी भी लीगल हायर नहीं बन सकती प्रॉपर्टी की, बिल्कुल सही से 2005 में अमेंडमेंट हो गया, उसके बाद भी नहीं। थर्ड बोले हैं द लॉ अप्लाइज टू, इसीलिए ये है कि भाई इनको भी राइट दो, इसलिए ये एमपी एक बोल रहे थे कि भाई पार्लियामेंट में कि भाई इनको भी राइट दिया जाना चाहिए। थर्ड बोले हैं the law applies to ancestral property and to interstate succession, interstate uh, succession in personal property where succession happens as per law and as well as through a will। तो केवल लॉ के अकॉर्डिंग सक्सेशन, मतलब लॉ के अकॉर्डिंग ही सक्सेशन होता है, ऐसा नहीं है हिंदू सक्सेशन एक्ट में विल के थ्रू होता है, विल के थ्रू नहीं, लॉ के अकॉर्डिंग होता है। तो थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग है, first and second statement correct है। तो क्वेश्चन नंबर 75 हमारा आंसर क्या हो जाता है, ए, क्योंकि हमें बतानी थी करेक्ट स्टेटमेंट और करेक्ट स्टेटमेंट केवल और केवल फर्स्ट एंड सेकंड है। तो मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा क्या क्या है। तो ये विल के अकॉर्डिंग नहीं होता, केवल और केवल लॉ के अकॉर्डिंग सक्सेशन होता है हिंदू सक्सेशन एक्ट में, ठीक है। और इसके अलावा 2005 में के अमेंडमेंट की बात चले, 2005 के अमेंडमेंट में विडोज को भी राइट दे दिया गया था अपनी, मतलब उनके अगर हस्बैंड की डेथ हो जाती तो विडो का राइट होगा उनके घर की प्रॉपर्टी में, पहले ही राइट वुमेन्स को नहीं था, विडोज को नहीं था, ठीक है। तो ध्यान रखना, तो ये यही है, तो वही है, तब भी एसटी की वुमेन को नहीं दिया गया, तो ये अभी भी रह गई हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना। तो क्वेश्चन नंबर 75 आंसर हो जाता है ए। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा किसके बारे में, कोऑपरेटिव मूवमेंट्स के बारे में। बोल रहे हैं कि कौन सी कमेटी कब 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 बैठी है कि क्या पूछा है, क्या पूछा है, कोऑपरेटिव मूवमेंट्स के लिए कौन सी कमेटी बैठी है? तो जल्दी बताओ भाई, कोऑपरेटिव मूवमेंट्स के लिए कौन सी कमेटी बैठी है? तो याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, सारी ही कमेटी कोऑपरेटिव मूवमेंट्स के लिए बैठी है। एडवर्ड लो कमेटी भी, मैक लेगांव कमेटी भी, गाडगिल कमेटी भी और गोरेवाला कमेटी भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, ठीक है, इंपॉर्टेंट है सारी, तो ध्यान रखना इनको। तो ये सारी कमेटी बैठी है, ठीक है। अब अगर आप बात करो, ये एडवर्ड लो कमेटी कब बैठी थी? 1904 में बैठी थी, ठीक है। ये मैकलियो गांव कमेटी कब बैठी थी? 1914 में बैठी थी। गाडगिल कमेटी कब बैठी होगी? 1944 में बैठी थी। और ये ये कब बैठी थी? गोरेवाला कमेटी 1951 के आसपास बैठी थी, ठीक है, 50 बाद में मतलब इन्होंने रिपोर्ट 1954 में दी थी, ठीक है। तो ध्यान रखना ये सारी कोऑपरेटिव मूवमेंट्स की कमेटी कब बैठी थी, ध्यान रखना इनको। तो कभी कर क्रोनोलॉजी भी आ जाती है करनी, ठीक है। तो एडवर्ड लो कमेटी 1904, मैकलेगांव कमेटी 1914, गाडगिल 1944, गोरेवाला 1954 में रिपोर्ट दी थी इन्होंने, 51 में बैठी थी। तो क्वेश्चन नंबर 76 हमारा आंसर है क्या? सी, ठीक है। सारी स्टेटमेंट सही है इसके बारे में, किसके बारे में? कोऑपरेटिव मूवमेंट्स के बारे में। तो ये क्वेश्चन हो जाता है हमारा कंप्लीट। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। वन सेकेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या बोलता है? चैट जीपीटी में, चैट जीपीटी में आप टी का मतलब क्या? तो चैट जीपीटी में जी, पहले तो जीपीटी की फुल फॉर्म होती है, चैट तो ठीक है, जीपीटी का क्या फुल फॉर्म है? जनरेटिव प्री ट्रेंड ट्रांसफॉर्मर, ठीक है। तो ट्रांसलेटर नहीं होता, ये क्या होता है? ट्रांसफॉर्मर होता है, ठीक है। तो अरे यार एक मिनट, ये वन सेकेंड गाइस, लिखा ही नहीं जा रहा। क्या होता है? ट्रांसफॉर्मर होता है, ये ट्रांसलेटर नहीं होता, ये ट्रांसफॉर्मर होता है, ठीक है। फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग होगी। सेकंड है it its main task is to translate a sentence from one language to another, ये बिल्कुल करता है, एक सेंटेंस से दूसरे सेंटेंस में जरूर, जरूर कन्वर्ट करता है। तो सेकंड स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है। और इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? Generative pre trained transformer, pre trained transformer, ठीक है, ध्यान रख लेना इसको। तो ये है क्वेश्चन नंबर 77, आंसर हो जाता है बी। किसने इसको मतलब डेवलप किया? ओपन एआई ने इसको डेवलप किया। और भी क्या कोई है इसका मतलब अभी कोई इन्होंने बनाया है किसी ने टक्कर में भी? गूगल ने बनाया बार्ड, बार्ड भी एक टाइप का यही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल है गूगल का। गूगल ने इसी टाइप का एक टूल बनाया, उसका नाम है बार्ड, ठीक है। बार्ड भी सेम ही चीजें करता है। तो क्वेश्चन नंबर 77 आंसर हो जाता है बी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है राइट टू एजुकेशन के बारे में बोल रहे हैं कि इसमें फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन दी गई है सभी चिल्ड्रंस को छह से फोर्टीन ईयर्स के, बिल्कुल ऐसे ही फंडामेंटल ड्यूटी भी हमारी ऐड की गई है, सिक्स से फोर्टीन ईयर्स के बच्चों को स्कूल में भेजना किसकी ड्यूटी है? हमारी पेरेंट्स की ड्यूटी है, ठीक है। पेरेंट्स के ऊपर ड्यूटी है कि भाई वो भेजेंगे, तो फंडामेंटल ड्यूटी में आता ही है, ठीक है। बाद में ऐड किया गया था जो eighty six constitutional amendment act two thousand two में ऐड किया गया था ये प्रोविजन, ठीक है। ये हर जगह ही एटी सिक्स में ऐड किया गया था, ठीक है। ऐसा ही किस में ऐड किया गया था? छह साल से नीचे के बच्चों की मतलब वो रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होगी? स्टेट की होगी, ठीक है, उनको पढ़ाने की स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। और छह साल से ऊपर की पेरेंट्स की होगी, और फ्री एंड compulsory एजुकेशन का राइट भी दे दिया गया, उसको फंडामेंटल राइट भी बना दिया गया, ठीक है। तो ये फंडामेंटल राइट में भी इंक्लूड कर दिया गया, डीपीएसपी में भी इंक्लूड कर दिया गया और किसमें इंक्लूड कर दिया गया, फंडामेंटल ड्यूटी में भी। तो फर्स्ट स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड बोले जितने भी प्राइवेट स्कूल हैं उनको कम से कम 25% सीट जो है वो ईडब्ल्यूएस के लिए, के चिल्ड्रंस के लिए रिजर्व करनी होगी, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ये ध्यान रखना, ये आपको गलत लगेगी लेकिन सही है, ठीक है। तो 25% सीट जो भी प्राइवेट स्कूल्स हैं उनको रिजर्व करनी होगी किसके लिए, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के बच्चों के लिए। तो क्वेश्चन नंबर 78 दोनों स्टेटमेंट सही है, हमें बतानी सही स्टेटमेंट बतानी है, तो दोनों स्टेटमेंट सही है, तो आंसर क्या हो जाता है, सी, ठीक है। आसान सा क्वेश्चन था, आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, seventy ninth consumer protection act, अभी थोड़ी देर पहले भी पढ़ा था। फर्स्ट बोल रहे हैं e commerce entities are not covered under, क्यों भाई ई कॉमर्स एंटिटीज को भी कवर किया गया, उनको भी बोला गया कि भाई आप जल्दी से जल्दी जितना हो सके मतलब जो भी केसेस हैं उनको सोल्व करो, जैसे कि 48 आवर्स के अंडर आप करो, मतलब एक्नॉलेज कर लो कि जो भी कंप्लेंट है और वो एक महीने के अंदर उसको सोल्व करो, ठीक है। तो ये ऐसा नहीं है कि ई कॉमर्स एंटिटी उसके अंडर कवर नहीं है, ये भी कवर है। सेकंड बोल रहे हैं there will be no fees for filing for settlement up by consumers up to five lakh, बिल्कुल 5 लाख तक की कोई फीस नहीं होगी। थर्ड बोल रहे हैं compensation can be claimed against product manufacturers और service provider under the concept of product liability but not against, देखो प्रोडक्ट लाइबिलिटी सेलर की भी होती है, ऐसा नहीं है कि प्रोडक्ट का सेलर बच जाएगा और केवल जो बनाने वाला है थोड़ी ना, हम तो खरीदते सेलर से हैं तो हम कंपनसेशन किससे मांगे, सेलर से मांगेंगे, तो ऐसा नहीं है कि सेलर के पास रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी, उसकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। तो ये स्टेटमेंट हमारी क्या हो जाती है, रॉन्ग हो जाती है। फिर हमें हमें बताना क्या, हमें रॉन्ग स्टेटमेंट बतानी है, बोलिए कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है, सही मतलब रॉन्ग स्टेटमेंट बतानी है। तो आपको दिख रही है दो स्टेटमेंट रॉन्ग है, एक स्टेटमेंट करेक्ट है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है, बी, ठीक है। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या पूछा गया है, ठीक है, नॉट करेक्ट पूछा गया है, ठीक है, रॉन्ग स्टेटमेंट पूछी गई, तो दो स्टेटमेंट रॉन्ग है, एक स्टेटमेंट करेक्ट है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है, बी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया हमारा कंप्लीट। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। वन सेकेंड, ये क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। यार मैं भूल ही जाती हूँ, स्क्रीन इधर है इधर है, क्या है दिखता नहीं है। फिर है हेक्साकोनाजोल, फेनपायरोक्सीमेट, प्रोपिकोनाजोल एंड क्विनाफोस, ये न्यूज में है, ये क्यों है याद रखना, ये क्या है, ये सारे क्या है, पेस्टिसाइड्स हैं टी प्लांटेशन के लिए। क्या है ये सारे पेस्टिसाइड्स हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना। टी प्लांटेशन के लिए पेस्टिसाइड्स में यूज होते हैं हेक्साकोनाजोल, फेनपायरोक्सीमेट, प्रोपिकोनाजोल और क्वाइना क्वाइनाफोस, क्या है ये सारे पेस्टिसाइड्स हैं, ठीक है। पांच पेस्टिसाइड्स थे ये इसके लिए, तो इसकी मैक्सिमम रेसिडुअल लिमिट FSSAI ने सेट किया है, तो ये है इसलिए न्यूज़ में था। तो क्वेश्चन नंबर 80 आंसर हो गया ए। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ऑफिशियल लैंग्वेजेस के बारे में थोड़ी देर पहले बताया था, 8 शेड्यूल में ऐड की गई है, ठीक है। 343 से लेकर 351 तक आर्टिकल थे। तो आर्टिकल 343(1 क्या बोल रहा है, बोल रहे हैं कि हिंदी इन देवनागरी स्क्रिप्ट जो है और इंग्लिश, इंग्लिश के बारे में तो बोला नहीं गया, इसमें केवल बोला कि Hindi in Devanagari script shall be the official language of Indian, ये बोला गया, इंग्लिश को नहीं बोला गया। तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाती है, रॉन्ग हो जाती है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है। सेकंड बोल रहे हैं कि सेकंड बोल रहे हैं कि भाई आर्टिकल 345 Declares that the state legislature can declare only one language as official language. तो आप सभी को पता है, बिल्कुल भी नहीं, 345 में बोला गया है कि भाई मतलब केवल एक लैंग्वेज नहीं, बहुत मतलब एक से ज़्यादा लैंग्वेज, हिंदी को या तो आप हिंदी को कर सकते हो या एक से ज़्यादा लैंग्वेजेस को आप जो भी ऑफिशियल लैंग्वेज में है उसको इंक्लूड कर सकते हो। तो ऐसा नहीं है कि केवल एक ही लैंग्वेज को करना पड़ेगा। तो ये स्टेटमेंट हमारी क्या है, रॉन्ग है, ठीक है। तो यही है, तो दोनों ही स्टेट, तो दोनों ही स्टेटमेंट हमारे इसके बारे में रॉन्ग हो जाते हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, सेकंड स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, पता नहीं क्या करेक्ट स्टेटमेंट, तो करेक्ट तो भैया एक भी नहीं है, तो आंसर हमारा क्या हो गया, डी, ठीक है। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा ऑफिशियल लैंग्वेजेस के बारे में। आसान था। 343 में क्या बोला गया है, 345 में क्या बोला गया है, आप सभी को पता। ऑफिशियल लैंग्वेजेस और अमेंडमेंट्स वगैरह के बारे में मैंने अभी बता दिया था, कौन से में क्या क्या चीज़ इंक्लूड है, याद रखना इसको, ठीक है। और आर्टिकल 343 3, आर्टिकल 343 3, ये तो फर्स्ट था ना इसमें कि हिंदी ऑफिशियल लैंग्वेज होगी। इंग्लिश को पार्ट बनाने के लिए 343 में बोला गया कि भाई इंग्लिश को भी आप कंटिन्यू कर सकते हो, पार्लियामेंट कंटिन्यू कर सकती है, ठीक है। कौन कौन कंटिन्यू कर सकती है, पार्लियामेंट को पावर दी गई है, कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 81 आंसर हो गया डी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 82 पे। एनसीबीसी थोड़ी देर पहले ही हमने किया था कि एनसीएस, एनसीएससी कर लिया था, एनसीएसटी कर लिया था और बीसीबी कर लिया था। सबसे पहले one zero second constitutional amendment act ने ऐड किया आर्टिकल 338 बी और उसने एनसीबीसी को चेंज कर दिया स्टैट्यूटरी बॉडी से कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी में। सभी को पता है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। ये एनुअल रिपोर्ट प्रेसिडेंट को देते हैं, बिल्कुल देते हैं। थर्ड बोल रहे हैं कि commission while investigating any matter और inquiring into complaint has all power, civil court की पावर होती है, बिल्कुल सिविल कोर्ट की पावर होती है। सारे स्टेटमेंट सही है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है, डी, ठीक है। अभी थोड़ी देर पहले किया इसलिए मैं इसमें कुछ नहीं बता रही हूँ भाई, ये हम कर चुके हैं। तो क्वेश्चन नंबर 82 आंसर हो गया डी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या, one second one second, SVEEP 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 systematic voters education and electoral participation programme, किसका प्रोग्राम, जल्दी बताओ, ये गलत नहीं होना चाहिए किसी का भी, ठीक है। किसका प्रोग्राम है ये, किसका है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का प्रोग्राम है। किसका है, मतलब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का। कब स्टार्ट हुआ था, 2009 में। कब स्टार्ट हुआ था, 2009 में फ्लैगशिप प्रोग्राम की तरह स्टार्ट किया गया था। इलेक्शन कमीशन का ये है। इलेक्शन कमीशन किस आर्टिकल में आता है, आर्टिकल 34 में, 324 में, ठीक है। नेशनल वोटर्स डे कब मनाया जाता है, याद रखना, नेशनल वोटर्स डे कब मनाया जाता है, नेशनल वोटर्स डे कब मनाया जाता है, 25 जनवरी को, अभी आने वाली है, ठीक है। 25 जनवरी को मनाया जाता है नेशनल वोटर्स डे। क्यों मनाया जाता था, उस क्योंकि उस दिन election commission of India establish हुआ था। और कब से मनाया जा रहा है, 2011 से मनाया जा रहा है, ऐसा नहीं है जब से बनाया तब से मनाया जा रहा है, नहीं, 2011 से ही नेशनल वोटर्स डे मनाया जा रहा है, तो ध्यान रखना। इसका एक ऑब्जेक्टिव बहुत इंपॉर्टेंट है, किसका, इसका स्वीप प्रोग्राम का, मतलब अवेयरनेस फैलानी है ना हमें वोट, वोटिंग के बारे में। तो हमें हमें जो 2024 के लोकसभा इलेक्शन में उसमें वोटर टर्नआउट 75% करना, मतलब अगर 100 वोटर्स हैं तो उसमें 75% जो है वो वोट देने आए, ऐसा करना है, तो वो एजुकेशन वो करनी है। तो क्वेश्चन नंबर 83 आंसर हो जाता है डी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, किसी पर्सन के बारे में चार पर्सन दे रखे हैं, इनके बारे में हमें कुछ स्टेटमेंट्स दे रखी हैं। सबसे पहले ये इंडियन पेंटर थे, केरला में बोर्न हुए थे और हिंदू माइथोलॉजी को यूनाइट करते थे यूरोपियन रियलिस्टिक पेंटिंग के साथ, मतलब हिंदू माइथोलॉजी और यूरोपियन स्टाइल पेंटिंग करते थे वो। फर्स्ट इंडियन आर्टिस्ट थे जो ऑयल पेंट्स का यूज़ किया था जिन्होंने, बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑयल पेंट्स का जिन्होंने यूज़ किया था। और ब्रिटिशर्स जो लेके आए थे इंडिया में, इनकी पेंटिंग हमसा दमयंती काफ़ी ज़्यादा फेमस है, जिसमें किंग नल और दमयंती के बारे में मतलब बात की गई है। फर्स्ट प्राइज जीता था इन्होंने वियना कन्वेंशन में 1873 में। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इनको केसर हिंद भी दिया था अपने पर, करजन ने इनको केसर हिंद प्रोवाइड किया था, याद रखना, केसर हिंद गोल्ड मेडल 1904 में। तो हमें बताना है किन के बारे में बात चल रही है, तो ये चल रही है राजा रवि वर्मा के बारे में बात। बहुत इंपॉर्टेंट थे राजा रवि वर्मा, बहुत अच्छे पेंटर थे। पारसी लेडी के नाम से जो पेंटिंग है वो भी इन्होंने इनकी है, ठीक है, पारसी लेडी के नाम से पेंटिंग इन्हीं की है। ये इनकी डेथ कब हुई थी? 1906 में इनकी डेथ हो गई थी, ध्यान रखना। 1904 में अवार्ड मिला, 1906 में इनकी डेथ हो गई, ठीक है। ऋषि कन्या, मतलब बहुत सारी इन्होंने पेंटिंग्स मतलब बनाई है, बहुत सारी पेंटिंग्स बनाई है, जैसे कि फैमिली ऑफ बेगर्स, आपने नाम सुना होगा फैमिली ऑफ बेगर्स, ठीक है। इसके अलावा अर्जुन एंड सुभद्रा, ठीक है, इसके अलावा Arjun and Subhadra, Damayanti talking to swan, Jatayu का नाम सुना होगा, जटायु, ठीक है, लेडी लोस्ट इन थॉट, ये बहुत सारी पेंटिंग्स इन्होंने बनाई है। तो ये राजा रवि वर्मा के बारे में बात है, ध्यान रख लेना। तो ये सारा क्वेश्चन किसके बारे में, राजा रवि वर्मा के बारे में, आंसर हो गया डी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बोले कि एक वेस्ट फ्लोइंग रिवर है जो कपराडा तालुक में ओरिजिनेट होती है गुजरात की। रिसेंटली फिश फोक यहाँ पे जो भी वहाँ पे रह रहे हैं रिवर के बैंक पे डिस्ट्रेस में आ गए थे, क्योंकि वहाँ पे केमिकल्स आ गए थे वहाँ पे इंडस्ट्रीज से, और जितने भी मतलब वहाँ पे रिवर गैस थी उसको डिस्ट्रॉय कर दिया। तो ये किसके बारे में बात चल रही है, तो याद रखना ये किसके बारे में बात चल रही है, कोलक रिवर के बारे में बात चल रही है। इंपॉर्टेंट है, गुजरात से फ्लो करती है और सारी डिटेल्स इसके बारे में बता गई क्यों न्यूज में थी और कहाँ से फ्लो होती है। तो क्वेश्चन नंबर 85 आंसर हो जाता है ए। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलता है, क्वेश्चन नंबर 86, अरे क्वेश्चन नंबर 86 है हमारा right liabilities and properties of union and states के बारे में, ठीक है। तो पहली स्टेटमेंट क्या बोल रखी है, all rights and obligation of Indian princely states before the commencement of constitution became the exclusive right and obligation of the union and government. Second बोले while sea wealth in territorial water is the property of bordering states and the sea wealth in the exclusive economic zone will be property of union only. बोल रहे हैं कि जितने भी राइट्स और ऑब्लिगेशन थे इंडियन प्रिंसली स्टेट के कमेंसमेंट से पहले कॉन्स्टिट्यूशन के, वो जितने भी राइट्स एंड ऑब्लिगेशन बन गए यूनियन गवर्नमेंट के, नहीं अगर वो अगर इसमें यूनियन गवर्नमेंट में इंक्लूड नहीं होती तो उस कंसर्न स्टेट के भी बन जाते थे, ठीक है। अगर वो नहीं होती कंसर्न स्टेट के भी बन गए थे। जितने भी राइट एंड ऑब्लिगेशन थे इंडियन प्रिंसली स्टेट के वो किसके बन गए थे, कंसर्न स्टेट के ऑब्लिगेशन बन गए थे, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट हमारी क्या दे रखी है, रॉन्ग दे रखी है। सेकंड बोल रहे हैं while this sea wealth is the territory, sea wealth in the territorial water is the property of bordering states.
बोले कि सी वेल्थ जो है वो टेरिटोरियल वाटर में बॉर्डरिंग स्टेट्स की प्रॉपर्टी, तो याद रखना सी मतलब सी आते ही, सी आते ही याद रखना है, समुद्र में कोई भी हो, चाहे शेल्फ हो, चाहे एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन हो, कुछ भी हो, वो केवल और केवल यूनियन की प्रॉपर्टी है, स्टेट की प्रॉपर्टी वहाँ पे नहीं है। तो ये इंपॉर्टेंट ध्यान रखना, जो सी वेल्थ जो टेरिटोरियल वाटर में वो भी स्टेट्स की प्रॉपर्टी नहीं है, वो भी यूनियन की प्रॉपर्टी है, ध्यान रखना इसको। तो ये स्टेटमेंट हमारी क्या हो जाती है, रॉन्ग हो जाती है, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है। थर्ड बोले any property can be acquired by the parliament as well as state government without a constitutional obligation to pay compensation. बोले कि कोई भी, अभी थोड़ी देर पहले था कि भाई किसी की भी प्रॉपर्टी को एक्वायर किया जा सकता है, लेकिन पार्लियामेंट कर सकते हैं ना उसके, तो उसको तो एक्वायर, ठीक है, पार्लियामेंट उसको एक्वायर कर सकते हैं, स्टेट लेजिस्लेचर थोड़ी ना उसको अपॉइंट मतलब कर सकता है बिना कंपनसेशन दिए वो भी। तो ये स्टेटमेंट हमारी क्या है, न, गलत है। तो थर्ड स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, फर्स्ट स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, सेकंड स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, सारी स्टेटमेंट रॉन्ग है। तो हमें पता नहीं करेक्ट स्टेटमेंट, करेक्ट तो कोई भी नहीं है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है, डी, ठीक है। तो आपको एक चीज पता होनी चाहिए, ये चीज है ना, क्या है कि क्या ये जो मैंने बोला ना any property can be acquired by parliament as well as state legislature, बिल्कुल सही है, ये सही है, स्टेट लेजिस्लेचर भी एक्वायर कर सकती है, पार्लियामेंट भी एक्वायर कर सकती है, लेकिन without constitutional obligation to pay compensation, compensation आपको देना पड़ेगा। पहले कॉम्पनसेशन नहीं देना पड़ता था, लेकिन फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट में ये बोल दिया गया कि भाई आपको मतलब कॉम्पनसेशन देना पड़ेगा, बिना कॉम्पनसेशन के आप नहीं ले सकते, ठीक है। तो ये थी, तो ये ध्यान रखना, कॉम्पनसेशन आपको देना पड़ेगा, इसके लिए ये स्टेट लेजिस्लेचर भी ले सकती है वैसे तो, ठीक है, ध्यान रखना। ये मैंने रीजन गलत बता दिया था, कहीं ध्यान ही ना हो आपको, कुछ भी सुन रहे हो ऐसे पड़े पड़े, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 86, फर्स्ट स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, सेकंड स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, थर्ड स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, करेक्ट स्टेटमेंट बताने कोई भी करेक्ट स्टेटमेंट नहीं है। फिर आ जाता है नेक्स्ट जुनोमिया प्रोजेक्ट, बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है, जल्दी बताओ भाई जुनोमिया प्रोजेक्ट के बारे में, गलत नहीं होना चाहिए, करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, जल्दी बताओ जुनोमिया प्रोजेक्ट कब स्टार्ट हुआ था? 2015 में ये स्टार्ट हुआ था, अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, ठीक है। जुनोमिया एक बुक का भी नाम है, किसने लिखी थी? चार्ल्स डार्विन ने लिखी थी, बहुत इंपॉर्टेंट है। जुनोमिया एक बुक का भी नाम है जो चार्ल्स डार्विन ने लिखी थी। मेनली ये किसके लिए, जल्दी बताओ मेनली किसके लिए है? ये एक प्रोजेक्ट है जिसमें जीनोमिक बेसिस जो है shared and specialised traits mammals में उसको डिस्कवर किया जाएगा। देखो जुनोमिया प्रोजेक्ट में क्या किया जाएगा ना, मैमल्स के जीनोम, बहुत सारे मैमल्स मतलब लगभग 240 मैमल स्पीसीज के जीनोम की स्टडी की जाएगी और ह्यूमंस के जीनोम की स्टडी की जाएगी, फिर उसको मैच किया जाएगा, फिर उसको मैच किया जाएगा, मतलब ये मैमल्स हैं, फिर ह्यूमंस को मैच किया जाएगा और फिर देखा जाएगा कि भाई मैमल्स को यहाँ पे क्यों इंक्लूड किया गया है। तो बिल्कुल इसमें ये एक प्रोजेक्ट है जिसमें डिस्कवर किया जाएगा जीनोमिक बेसिस शेयर्ड और स्पेशलाइज्ड ट्रेट्स जो भी मैमल्स के हैं उनको, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 87 हमारा आंसर हो गया डी, ठीक है, यही था इसमें। तो आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या बोलता है, क्वेश्चन नंबर 88, ई समीक्षा पोर्टल के बारे में। देखो तीन चीजें हमें बोल रखी हैं, ई समीक्षा पोर्टल और C P G R A M S और इतात ईदवार। तो तीन स्टेटमेंट हमें बोल रखे हैं। सबसे पहले बोल रहे हैं ई समीक्षा, और अभी भी जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कर लो यार चैनल सब्सक्राइब, क्या लग रहा है आपका, ठीक है। तो ई समीक्षा क्या है, एक रियल टाइम ऑनलाइन सिस्टम है। तो बिल्कुल ये रियल टाइम ऑनलाइन सिस्टम है, मॉनिटर करने के लिए, फॉलो अप एक्शन के लिए, जो भी डिसीजन टेकन, जो भी डिसीजन लेती है central government with respect to implementation of important government project. बिल्कुल सही स्टेटमेंट दे रखे हैं। सेकंड बोल रहे हैं कि C P central public grievance redressal and monitoring system provide facility to lodge a grievance online from any geographical location. बिल्कुल इसमें ऑनलाइन आप कहीं से भी कंप्लेंट डाल सकते हो, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। थर्ड बोल रहे हैं इसमें स्टेट्स और यूटी और सेंट्रल मिनिस्ट्री या फिर ई गवर्नेंस पे फोकस किया जाएगा, ठीक है, सर्विस डिलीवरी पे। जो इतात ई द्वार है ये मेनली किसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये क्या है, ये ई फाइलिंग पोर्टल है। ई फाइलिंग मतलब आप इलेक्ट्रॉनिकली फाइल कर सकते हो। इनकम टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल है ये, ठीक है। इनकम टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल में अगर आपको कंप्लेंट डालनी है तो आप ऑनलाइन डाल सकते हो, उसके लिए एक प्लेटफॉर्म बनाया गया है इतात ई द्वार, ठीक है। तो ये statement e governance services delivery के लिए नहीं है, असेसिंग के लिए नहीं है, असेस करने के लिए नहीं है, ये मेनली इनकम टैक्स जो अपीलेट ट्रिब्यूनल है उसमें केस फाइल करने के लिए। तो question number third statement wrong हो जाती है, first and second statement correct है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है, बी, ठीक है। बी क्यों, क्योंकि केवल दो ही स्टेटमेंट करेक्ट है। आजकल तो क्वेश्चन ऐसे ही पूछ रहे हैं, only one, only two, only three, ठीक है। तो केवल दो स्टेटमेंट करेक्ट है, ये स्टेटमेंट हमारी क्या हो जाती है, रॉन्ग हो जाती है। मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आसान सा था। फिर इलेक्ट्रोल फंडिंग के बारे में, ये क्वेश्चन भी हम कर चुके हैं। इलेक्ट्रोल बोल रहे हैं part, sorry, political parties are not required to reveal the name of individuals और ऑर्गेनाइजेशन गिविंग लेस देन बीस हजार। बोल रहे हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज को जो बीस हजार से कम पैसे देता है उनका नाम बताने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट देने की जरूरत नहीं है। There is no limit on electoral expenditure by political party, ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। ध्यान रखना, इलेक्शन एक्सपेंडिचर कैंडिडेट मतलब एक कैंडिडेट जो है वो उस पर लिमिट है कि वो कितना खर्चा कर सकता है, एमपी का अलग है, एमएलए का अलग है, ठीक है। तो ये अलग है कि भाई एक कैंडिडेट कितना खर्चा कर सकता है उस पर लिमिट है, लेकिन पॉलिटिकल पार्टी कितना खर्चा कर सकती है उस पर कोई लिमिट नहीं है। ये चीज़ ध्यान रखना, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है ये। थर्ड बोले companies act of 2030 prevent companies from donating more than 7.55% of their average net profit to a political party. देखो भाई कंपनीज एक्ट में ये बिल्कुल भी नहीं है, कंपनीज एक्ट बदल दिया गया है, अभी 2017 में अमेंडमेंट कर दिया गया, उसमें बोला गया भाई कितना भी दो, 7.5% से ज़्यादा प्रॉफिट दो, कितना भी दो, ये चीज, ये लिमिट जो है ना वो, वो क्या कर दी गई है, एक मिनट, तो ये चीज़ ध्यान रखना, ये स्टेटमेंट सही दे रखी है, ठीक है, एक मिनट। तो जब 2030 का 13 का तो एक्ट ये बोलता था कि 7.5% से ज़्यादा प्रॉफिट आपको जो है पॉलिटिकल पार्टी को नहीं देना, लेकिन 2017 के फाइनेंस बिल में ये कंडीशन जो है वो हटा दी गई है। ये चीज़ ध्यान रखना, 2017 में अमेंडमेंट कर दिया गया, उसमें ये कंडीशन हटा दी गई है, तो अब अमेंडमेंट कर दिया तो उसी का पार्ट बन गया, तो 7.5 पर लिमिट नहीं है, कितना भी आप दे सकते हो। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है, तो हमें करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, तो दिख रही है केवल दो स्टेटमेंट करेक्ट है, एक स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है बी, ठीक है। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा क्यों है ये, इसका आंसर भी क्वेश्चन नंबर 89 आंसर हो जाता है बी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कौन सा है, क्वेश्चन नंबर 90। क्वेश्चन नंबर 90 में क्या बोलता है, सोशल ऑडिट के बारे में, मींस का टाइप का क्वेश्चन है। It is audit of government scheme jointly by government and people, बिल्कुल करते हैं। It ensure true democracy by direct participation, इसमें डायरेक्ट पार्टिसिपेशन होता है। It is a tool for empowerment of stakeholders which involves auditing of financial account. देखो इसमें बोला है कि इसमें फाइनेंशियल अकाउंट की ऑडिटिंग होती है। भाई ये फाइनेंशियल ऑडिट नहीं है, ये नॉर्मल ऑडिट है, सोशल ऑडिट है, जो सोसाइटी अफेक्ट होती है केवल उनसे पूछा जाता है नॉर्मल उसके बारे में। तो ऐसा नहीं है कि फाइनेंशियल अकाउंट्स के बारे में पूछा जाता है, ये अलग स्टेटमेंट है, ठीक है। तो थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग है, first and second statement correct है, तो हमें बतानी करेक्ट स्टेटमेंट, तो दो स्टेटमेंट करेक्ट है और एक स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है बी। मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा कि इसका आंसर बी क्यों हुआ है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटी आंसर हो गया बी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इलेक्ट्रल बॉन्ड्स, फिर से इलेक्ट्रल बॉन्ड के बारे में आ गया। Electoral bonds are purchased anonymously by dollar sorry donors and are valid for 90 days from date of issue. थोड़ी देर मतलब थोड़ी देर क्या, पिछले, पिछले दिन कल बताया होगा मैंने 30 डेज, केवल 30 डेज तक, या 30 डेज या 15 डेज, 30 डेज या 15 डेज का इसमें कुछ है भाई, थर्टी डेज या 15 डेज, मेरे ख्याल से 15 डेज है, केवल 15 दिन के अंदर आप निकाल सकते हो, या 90 डेज तक निकाल सकते हो। तो ये स्टेटमेंट तो वैसे भी रॉन्ग है, ठीक है। मेरे को मेरे को कंफर्म बताना है ये 15 दिन है कि 30 दिन है, ठीक है। मेरे ख्याल से 15 दिन है, लेकिन इसको कंफर्म करके बताना कितने दिन तक वो निकाल सकते हैं, ठीक है। ये ये क्वेश्चन मेरे को कमेंट सेक्शन में आ जाना चाहिए, ठीक है, कि कितने दिन तक, वैसे 15 दिन तक है मेरे को जितना याद है। सेकंड बोल रहे हैं the bonds are issued by SEBI sorry S B I in denomination of thousand only, केवल हजार रुपए के ही बॉन्ड्स इशू हो सकते हैं। ऐसा थोड़ी ना है, हजार के रिस्पेक्ट में कितने भी हो सकते हैं, हजार, दस हजार, एक लाख, दस लाख, कितने भी हो सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि केवल हजार ही इशू हो सकते हैं, तो ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग है। थर्ड बोले जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो एलिजिबल है इलेक्ट्रोल बॉन्ड्स को इशू करने के लिए, तो आप सभी को पता है सारी पॉलिटिकल पार्टीज एलिजिबल नहीं है। सबसे पहले तो रिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टी होनी चाहिए, सबसे पहले तो रिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टी होनी चाहिए, ठीक है। और दूसरी चीज क्या होनी चाहिए, लास्ट लोकसभा या लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शन में one percent seats, one percent vote, sorry seats नहीं, वन परसेंट वोट्स एक्वायर होने चाहिए उसके, ठीक है। क्या होने चाहिए, वोट्स वो लेने चाहिए, वो पार्टी के वन परसेंट कम से कम वोट्स आने चाहिए लास्ट लोकसभा या स्टेट लेजिस्लेटिव के इलेक्शन में, तभी उनको राइट दिया जाएगा इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदने का। तो थर्ड स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, तो तीनों स्टेटमेंट इलेक्टोरल बॉन्ड के बारे में रॉन्ग है, तो हमें पता नहीं करेक्ट स्टेटमेंट, तो करेक्ट तो कोई भी नहीं है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है डी, ठीक है। मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा क्यों इसका आंसर डी है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, सेकंड स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, थर्ड स्टेटमेंट भी रॉन्ग है। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटी वन आंसर हो गया डी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेट ग्रिड के बारे में। नेट ग्रिड सबसे पहले बोल रहे हैं 2008 के मुंबई टेरर अटैक के बाद ये प्रपोज किया गया था, बिल्कुल, तो जल्दी बताना है कब किया गया था ये। तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है कि भाई 2000 एक्ट के, सॉरी 2008 के मुंबई अटैक के बाद इसको वो किया गया था। इसमें डेटाबेस होता है जो अवेलेबल होता है प्रोमिनेंट फेडरल एजेंसीज के लिए, जो जैसे कि सीबीआई होगी, ईडी होगी, एनआईए होगी, सारों के लिए, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर के अटैच्ड ऑफिस के अंडर ये काम करता है, ठीक है। अटैच्ड ऑफिस होता है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का, बहुत सारी मतलब चीज़ें हैं इसमें। बस यही है कब आया था टेररिस्ट के लिए इंटेलिजेंस शेयरिंग का मैकेनिज्म है। तो फर्स्ट और सेकंड दोनों स्टेटमेंट सही है, हमें बतानी है करेक्ट स्टेटमेंट, तो दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, तो आंसर हमारा क्या हो जाता है सी, ठीक है। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलता है 93 ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन के बारे में, और यूपीएससी के बारे में तो आपने पढ़ लिया था। देखो यूपीएससी मैंने बताया था किस आर्टिकल में आता है, 213 से ले, सॉरी 213 बोली, 315 से लेके, क्या वो लिख रही हूँ मैं, three three two फिफ्टीन से लेकर थ्री ट्वेंटी थ्री तक के जो आर्टिकल आते हैं वो आते हैं यूपीएससी के, या स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन भी इन्हीं के अकॉर्डिंग अपॉइंट होता है, ठीक है। स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन भी। ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन का कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग होता है, बिल्कुल भी नहीं, याद रखना। Joint public service commission act of parliament से बना है, ना कि आ, मतलब sorry joint public service commission act of parliament से बनता है, ठीक है, ना कि किससे बनता है। कॉन्स्टिट्यूशन में भी मेंशन नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी भी नहीं है ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन। तो स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, यूपीएससी भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, लेकिन ये ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन ये एक्ट से बनता है, तो ये स्टैट्यूटरी बॉडी हो सकती है, ठीक है, ध्यान रखना। तो फर्स्ट बोल रहे हैं it can be created by president, president इसको क्रिएट नहीं कर सकते, ध्यान रखना। स्टेट लेजिस्लेचर की रिक्वेस्ट पे प्रेसिडेंट नहीं इसको कर सकते, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से ये बनेगा, ध्यान रखना। स्टेट लेजिस्लेचर इसको रिक्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन कौन बनाएगी इसको, पार्लियामेंट बनाएगी बाई एक्ट पास करके, ठीक है, एक्ट पास करके पार्लियामेंट बनाएगी, प्रेसिडेंट नहीं बना सकते। तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो रॉन्ग होगी। सेकंड बोले हैं इनका term six year sixty two years होता है, तो आपको पता होना चाहिए कि इनका जो टर्म होता है वो कितना होता है, six year sixty two years होता है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। इनका जो टर्म होता है वो six year sixty two years होता है। थर्ड बोले it presents an annual report to president, ये प्रेसिडेंट को रिपोर्ट देते हैं, तो ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो अपनी रिपोर्ट है ये किसको देंगे, स्टेट गवर्नर्स को, जिस जिस भी मतलब स्टेट की रिपोर्ट देंगे वो स्टेट गवर्नर को ये रिपोर्ट देंगे, ना कि प्रेसिडेंट को देंगे। तो ये स्टेटमेंट हमारी क्या हो जाती है, रॉन्ग हो जाती है, ठीक है। तो थर्ड स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो हमें रॉन्ग स्टेटमेंट बतानी है। तो आपको दिख रहा होगा फर्स्ट स्टेटमेंट भी तो हमारी रॉन्ग ही थी, तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग थी, थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो हमारा आंसर क्या हो गया, बी। दो स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, एक स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है इसके बारे में, ठीक है। मेरे ख्याल से ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन के बारे में पता चल गया, joint public service commission UPSC जैसा नहीं है। ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। चेयरपर्सन, नंबर ऑफ मेंबर्स कौन अपॉइंट करते हैं इसमें भी, लेकिन याद रखना ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन के मेंबर्स को कौन अपॉइंट करता है, प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं। स्ट्रेंथ कौन डिटरमाइन करता है, प्रेसिडेंट। नंबर ऑफ मेंबर्स कितने होंगे कौन डिटरमाइन करता है, प्रेसिडेंट, ठीक है, ध्यान रखना। ज्वाइंट पब्लिक सर्विस कमीशन के जो मेंबर्स हैं उनको कौन अपॉइंट करता है, प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है। लेकिन स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के मेंबर्स को अपॉइंट कौन करते हैं, गवर्नर अपॉइंट करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यूपीएससी के मेंबर्स को अपॉइंट कौन करते हैं, प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं। स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के मेंबर्स को कौन अपॉइंट करते हैं, गवर्नर अपॉइंट करते हैं। लेकिन अगर इनका रिमूवल करना होगा तो कौन अपॉइंट कौन करेंगे, प्रेसिडेंट रिमूव कर सकते हैं, गवर्नर रिमूव नहीं कर सकते, ठीक है। तो इन सबको रिमूव कौन कर सकते हैं, गवर्नर, ठीक है, ध्यान सॉरी प्रेसिडेंट, ध्यान रखना इनको। कुछ कुछ चीज़ें हैं हमारी इंपॉर्टेंट सारी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो जाता है हमारा complete joint public service commission के बारे में। क्वेश्चन नंबर 93 आंसर हो गया बी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सिविल ट्वेंटी के बारे में बात करनी है, सिविल ट्वेंटी, ठीक है। सबसे पहले बोल रहे हैं कि 2013 में एस्टेब्लिश की गई थी ये जी ट्वेंटी की मीटिंग में, बिल्कुल ये इंक्लूड की गई थी। सेकंड बोल रहे हैं अभी रिसेंटली इसकी सबमिट नागपुर में हुई है, तो याद रखना जयपुर राजस्थान में अभी रिसेंटली इसकी मीटिंग हुई है जी ट्वेंटी की, ठीक है, तो सी ट्वेंटी की। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है कि नागपुर में हुई है, कहाँ पे हुई, जयपुर में हुई है।
तो सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है। अब इसमें क्या ही बताना है, तो करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, तो केवल एक स्टेटमेंट करेक्ट है, सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो आंसर हमारा क्या हो जाता है ए। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलता है, 95 नालसा के बारे में बताना है, national legal service authority act, authority of India. सबसे पहले है article 39 A of the constitution provides free legal aid to the poor and weaker section of the society to promote justice on the basis of equal opportunity. बिल्कुल सही स्टेटमेंट है भाई, आर्टिकल 39 है यही बोलता है। सेकंड बोल रहे हैं एग्जीक्यूटिव जो चेयरमैन होते हैं अथॉरिटी के, वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं। देखो जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं ना, वो पैटर्न इन चीफ होते हैं। वो क्या होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो पैटर्न इन चीफ होते हैं। जो जो एग्जीक्यूटिव चेयरमैन अथॉरिटी के होते हैं वो होते हैं सेकंड सीनियर मोस्ट जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। जो जैसे कि सीनियर मोस्ट तो हो गए हमारे पैटर्न इन चीफ, और सेकंड जो सीनियर मोस्ट जज होंगे वो होंगे सेकंड सीनियर मोस्ट जज होंगे सुप्रीम कोर्ट के, वो होंगे इसके एग्जीक्यूटिव चेयरमैन। तो ये स्टेटमेंट होंगे कि भाई चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया इसके एग्जीक्यूटिव चेयरमैन होते नहीं होते हैं। थर्ड बोले women is entitled to free legal aid respective of income, और बिल्कुल वुमेन को इसमें बिल्कुल फ्री लीगल एड दी जाती है, बेशक से उसकी इनकम कितनी भी हो। तो फर्स्ट एंड थर्ड स्टेटमेंट सही है, सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो करेक्ट बतानी है, तो करेक्ट दो स्टेटमेंट करेक्ट है और एक स्टेटमेंट हमारी जो है वो रॉन्ग है, तो आंसर हमारा क्या हो जाता है बी। इसके अलावा किस किस को इसमें फ्री लीगल एड प्रोवाइड की जाती है, आप सभी को पता है कहाँ कहाँ किस किस को की जाती है, एस सी एस टीज को, ठीक है, विक्टिम जो ट्रैफिकिंग के विक्टिम होते हैं जिनका ट्रैफिकिंग हो जाता है, चिल्ड्रन को, वीमेन को, माँ डिजास्टर वगैरह से जो भी लोग वो हैं उनको, जिन इनकम का भी कुछ है कि भाई इतनी इनकम कम होनी चाहिए, ठीक है, लेस देन 5 लाख इनकम कुछ ऐसी है कि भाई इनकम का भी क्राइटेरिया, इससे कम इनकम होगी तो भी आपको फ्री लीगल एड प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है। तो यही है, तो 18 साल तक के बच्चों को, सीनियर सिटीजन्स को, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं जिनको मतलब फ्री लीगल एड प्रोवाइड की जाएगी। तो बहुत सारी कंडीशन है जिनमें फ्री लीगल एड प्रोवाइड की जाएगी। तो कौन है इसका पैटर्न इन चीफ और कौन है इसके एग्जीक्यूटिव चेयरमैन जो इनको वो करेंगे। तो ये क्वेश्चन हो जाता है हमारा कंप्लीट। और नेशनल स्टेट लेवल पे ये मेनली एस्टेब्लिश की जाती है, तो ध्यान रखना। तो क्वेश्चन नंबर 95 हमारा आंसर हो जाता है बी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट। सबसे पहले बोले private organisation that are involved in performing public duties और providing public services can be considered public. बिल्कुल देखो भाई, अगर राइट टू इन्फॉर्मेशन, अगर कोई प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन पब्लिक ड्यूटी कर रही है या फिर पब्लिक सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है तो उसको भी पब्लिक अथॉरिटी माना जाएगा, बिल्कुल माना जाएगा। सेकंड बोले it mandates that information sought by citizen must be provided within 15 working days. तो अभी थोड़ी देर, मतलब थोड़ी देर बोल रही हूँ, पहले बताया गया था कितने दिन के अंदर आपको इन्फॉर्मेशन देनी है, जल्दी बताओ। आपको बताया था 30 दिन के अंदर इन्फॉर्मेशन देनी है। अगर लाइफ एंड लिबर्टी का सवाल है तो 48 डेज, 48 डेज बोली, 48 आवर्स के अंदर आपको इन्फॉर्मेशन देनी है। तो याद रखना 30 दिन के इन्फॉर्मेशन देने का मतलब प्रोविजन है, तो ऐसा नहीं है। तो ये तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाती है, रॉन्ग है। तो सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, तो सेकंड रॉन्ग होते ही हमारा आंसर क्या हो जाता है ए, क्योंकि पूछी क्या करेक्ट स्टेटमेंट पूछी है। तो क्वेश्चन नंबर 96 आंसर क्या हो जाता है ए। अब आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अरे एक मिनट, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलता है, तीन पोर्ट्स हमें दिए गए हैं, पोर्ट और कंट्री बोल रखी है। सबसे पहले सबांग पोर्ट, फिर है एकाथा पोर्ट, फिर है चिटागोंग पोर्ट। देखो चिटागोंग पोर्ट तो आप सभी को पता होगा कहाँ पे है, बांग्लादेश में है। कहाँ पे है, बांग्लादेश में। ये स्टेटमेंट तो रॉन्ग हो गई। फिर है एकाथा पोर्ट, ये बिल्कुल ये मालदीव्स में, याद रखना। एकाथा पोर्ट कहाँ पे है, मालदीव्स में है। और फिर है ये सबांग पोर्ट, सबांग पोर्ट आपको पता है ये कहाँ पे, इंडोनेशिया में, सबसे ज्यादा फेमस है ये सबांग पोर्ट तो, ठीक है, इंडोनेशिया में है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग है, सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है। तो हमें बतानी करेक्टली मैच कौन सा है, तो केवल एक पेयर हमारा करेक्टली मैच्ड है, दो हमारे इनकरेक्टली मैच्ड है। तो क्वेश्चन नंबर 97 आंसर क्या हो जाता है, ए। तो सबांग पोर्ट कहाँ पे है, इंडोनेशिया में। एकाथा पोर्ट कहाँ पे, मालदीव्स में। और चिटागोंग पोर्ट कहाँ पे, बांग्लादेश में। तो क्वेश्चन नंबर 97 आंसर हो गया ए। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आ, कुछ कुछ चीजें बोल रखी हैं, ठीक है, उसके बारे में हमें बताना है। चार चीजें बोल रखी हैं। सबसे पहले बोल रखे हैं रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1950, 1951। बोल रहे हैं कि कंडक्ट ऑफ इलेक्शन, देखो कंडक्ट ऑफ इलेक्शन कौन करवाता है, 1951 का एक्ट करवाता है। कंडक्ट ऑफ इलेक्शन 1951 करवाता है। डिस्क्वालिफिके-, क्वालिफिकेशन, डिस्क्वालिफिकेशन, मेंबरशिप जो भी पार्लियामेंट के होते हैं उनको भी यही करता है। फिर है हमारे एलोकेशन, सीट्स का एलोकेशन कौन करता है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट ये 50 करता है, ठीक है। एलोकेशन ऑफ सीट्स कौन करता है पार्लियामेंट में, 19 ये 50 करता है, ठीक है। तो ये दोनों अपोजिट दे रखे हैं। तीसरा डीलिमिटेशन, डीलिमिटेशन कमीशन क्या करता होगा, सीट्स को री एडजस्टमेंट, बिल्कुल, तो ये तो बिल्कुल करता है। फोर्थ बोल रहे हैं presidential and vice presidential election act, ये क्या करता होगा, इनके इलेक्शंस को देखता होगा, बिल्कुल इनके इलेक्शन को देखता होगा। तो देखो थर्ड एंड फोर्थ स्टेटमेंट तो करेक्ट है, फर्स्ट एंड सेकंड जो हमें उल्टी दे रखी है, तो हमें बतानी है करेक्ट, करेक्टली मैच्ड पेयर। तो दिख रहे हैं केवल दो करेक्टली मैच्ड पेयर हैं, दो नहीं है, तो आंसर हमारा क्या हो गया बी, ठीक है। मेरे ख्याल से समझ में आ गया। कंडक्ट ऑफ इलेक्शन कौन करता है, 1951 के अकॉर्डिंग होते हैं, और सीट्स का एलोकेशन 1950 के अकॉर्डिंग होता है। ध्यान रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, भूल जाते हैं इसको बार बार। 98 आंसर हो गया बी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following about RTI, RTI के बारे में क्या चीजें सही है, हमें आरटीआई के बारे में सही स्टेटमेंट बतानी है कौन सी है। एक मिनट यार, आरटीआई के, आरटीआई के बारे में सही इन्फॉर्मेशन बतानी है, गलत नहीं। सबसे पहले बोले सेंट्रल इन्फॉर्मेशन कमीशन एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, तो आप सभी को पता होना चाहिए, सही बतानी थी, इसका मतलब ये गलत है। क्यों क्यों गलत है, क्योंकि स्टैट्यूटरी बॉडी है, आरटीआई एक्ट के अंडर आई ना, कोई भी एक्ट के अंडर कोई बॉडी आती है तो वो स्टैट्यूटरी बॉडी होती है, ना कि वो किसके क्या कौन सी होती है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होती है। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी तो नहीं है। सेकंड बोले हैं right to information act contains provisions for creating understanding among citizen towards this right. तो राइट टू इन्फॉर्मेशन में मेनली अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करनी है सिटीजन में टुवर्ड्स द राइट, तो इस राइट के बारे में। सेकंड थर्ड बोले official secrets act was repealed by, देखो कोई अभी भी है ये तो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, ऐसा नहीं है कि ये आरटीआई से मतलब वो हो गया था। फिर बोले CIC submits annual report to the president, तो सीआईसी रिपोर्ट किसको देती है, सेंट्रल गवर्नमेंट को देती है, ना कि इसको देती है। तो ये स्टेटमेंट भी हमारी क्या होगी, रॉन्ग होगी। तो, तो थर्ड स्टेट फोर्थ भी रॉन्ग है, सेकंड भी रॉन्ग है, सॉरी ए भी रॉन्ग है, सी भी रॉन्ग है, डी भी रॉन्ग है, बी स्टेटमेंट करेक्ट है आरटीआई के बारे में, ठीक है। मेरे ख्याल से भाई ये नॉर्मल क्वेश्चन था, किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है वो पूछी थी, केवल बी स्टेटमेंट करेक्ट है और सारी गलत दे रखी है। तो क्वेश्चन नंबर ये हो जाता है हमारा कंप्लीट। आ जाता है अपने नेक्स्ट, अरे ये मैंने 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 स्क्रीन चेंज की क्या, आई थिंक मैंने स्क्रीन चेंज नहीं की थी भाई, देख लो। Central information commission constitutional body है, नहीं है भाई, स्टैट्यूटरी बॉडी है। आरटीआई के बारे में बताना था, ये ये ठीक है, देख लेना। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के बारे में बात करनी है। देखो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट में जो ये बोला क्या ना अन्नदाता आय योजना हाउस होल्ड, दो टाइप के नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट में दो टाइप के हाउस होल्ड्स में मतलब उनको बांट दिया जाता है घरों को। एक होते हैं प्रायोरिटी हाउस होल्ड्स, एक होते हैं अंत्योदय अंत्योदय हाउस होल्ड्स, ठीक है। अंत्योदय हाउस होल्ड्स में याद रखना पैंतीस किलो पैंतीस के जी जो फूड ग्रेन्स है मतलब अनाज है वो प्रोवाइड किया जाता है हर एक हाउस होल्ड को, चाहे फिर फैमिली में कितने भी मेंबर्स हों, केवल पैंतीस के जी प्रोवाइड किया जाता है। प्रायोरिटी हाउस होल्ड्स को कितना दिया जाता है, हर एक मेंबर को पाँच के जी दिया जाता है, ठीक है। तो ये पाँच के जी जो हर एक मेंबर को दिया जाता है ना पर मंथ, ये किस में आता है, ये आता है प्रायोरिटी हाउस होल्ड वाली स्कीम में, प्रायोरिटी हाउस होल्ड्स में दिया जाता है ये। और अंत्योदय हाउस होल्ड्स में कितना दिया जाता है, थर्टी फाइव के जी पर मंथ दे दिया जाता है, चाहे फिर कितने भी मतलब मेंबर्स हों वहाँ पे। सेकंड बोले प्रेग्नेंट वुमेन और लैक्टेटिंग वुमेन्स को फ्री न्यूट्रिशियस मील दी जाती है, बिल्कुल दी जाती है भाई। कैश मेटर्निटी बेनिफिट मिनिमम छः हज़ार का कंपनसेट करने के लिए उनके वेजेस लॉस दिया जाता है प्रेगनेंसी के दौरान, बिल्कुल छः हज़ार पैसे पैसे बोल रही रुपये दिए जाते हैं एज ए मैटरनिटी बेनिफिट, बिल्कुल सही statement national food security act के अंदर, क्योंकि उस टाइम पे वो कमा नहीं पाती तो वेज लॉस के उसके लिए दिया जाता है। तो हंड्रेड फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, second and third statement correct है, तो हमें करेक्ट बतानी है। तो करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है, केवल दो स्टेटमेंट करेक्ट है हमारी और ये हमारी इनकरेक्ट है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से देखो, और ये नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 में आया था, आप सभी को पता है, और सेवेंटी क्या बोलते हैं seventy five percent rural household को कवर करता है और अप्रोक्स क्या बोलते हैं फिफ्टी परसेंट अर्बन हाउस होल्ड को ये कवर करता है। इनकी कवरेज कितनी है, ठीक है, रूरल हाउस होल्ड को सेवेंटी फाइव परसेंट कवर करता है। इसमें दो टाइप के हाउस होल्ड होते हैं, किसको कितना अनाज दिया जाता है वो हो गया हमारा, ठीक है। और अभी इसको टोटल इस एक्ट को दो हज़ार कितने दो हज़ार तेरह है, पूरे दस ईयर्स कंप्लीट हो गए हैं एन एफ एस ए को, तो इस पे क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, मेंस में भी आ सकता है, प्री में भी आ सकता है, इसको अच्छे से कर लेना। तो क्वेश्चन नंबर हंड्रेड हमारा आंसर हो जाता है कौन सा, बी, ठीक है। तो इसी नोट पे गाइज आज के हमारे टोटल हंड्रेड क्वेश्चन हो जाते हैं कंप्लीट। और एक और चीज मेरे को इसके बारे में इसके बारे में नहीं, नॉर्मल बतानी थी। बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं करंट अफेयर्स पढ़ाने हैं, बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कुछ और पढ़ाने हैं, हम भी सोच रहे हैं पढ़ाने के लिए, लेकिन अभी क्या हो रहा है ना, देखो मैं करंट अफेयर्स को बिल्कुल भी इस पे नहीं डाल सकती, यूट्यूब पे नहीं डाल सकती, क्योंकि आजकल देखो हम मैं तो क्वेश्चन बनाती नहीं हूँ, किसी और कोचिंग्स के उठाऊंगी क्वेश्चन उठाऊंगी, तो अब क्वेश्चन अगर मैं उठाती हूँ किसी कोचिंग के तो क्या होता है, आ, आजकल कॉपीराइट्स इंस्टीट्यूशंस डाल रहे हैं, ठीक है। तो मैं नहीं चाहती कि भाई चैनल पे कॉपीराइट आए, तो अगर वो चीज़ होगी ना, अगर मैं पढ़ाऊंगी भी तो या तो मेंबरशिप में पढ़ाऊंगी ताकि कम लोगों तक जाए, भाई चैनल पे कॉपीराइट ना आए, वो सबसे बड़ी बात है चैनल पे कॉपीराइट आना, या फिर मैं ऐप पे पढ़ा सकती हूँ करंट अफेयर्स को, यहाँ पे मैं नहीं पढ़ा सकती, ठीक है। तो उसको मैनेज करना, आजकल बहुत सारे चैनल्स पे कॉपीराइट आ रहे हैं, और कॉपीराइट से भाई आपको सभी को पता है तीन बार अगर आ जाता है कॉपीराइट तो फिर चैनल डिलीट हो जाता है, तो फिर उसका फ़ायदा नहीं है ना, ये भी वीडियोस डिलीट हो जाएंगी। तो वही है, उसी डर के कारण मैं एक्स्ट्रा चीज़ें स्टार्ट नहीं कर रही हूँ। अगर मैं करूँगी तो फिर वो केवल मेंबरशिप वाली वीडियोस में करूँगी ताकि वहाँ पे मेरे को कॉपीराइट ना आए, क्योंकि वो चीज़ें बहुत ज़्यादा वो हो जाती हैं। करंट अफेयर्स के क्वेश्चन कोई बनाता है तो उस पर कॉपीराइट बहुत जल्दी मार देते हैं, भाई विजन तो नहीं मारता लेकिन और कोचिंग्स बहुत ज़्यादा मार देती हैं, ठीक है।
तो बस मेरे को यही बतानी थी, वो भी चीज़ें स्टार्ट कर रही हूँ मैं, लेकिन यहाँ नहीं होंगी, सॉरी फॉर दैट। और ये मत सोचना कि भाई कोई मेरे को बहुत ज़्यादा ही प्रॉफिट मिल जाएगा उससे, ऐसी चीज़ नहीं है। मेन मैंने आपको बता दिया भाई क्यों मैं यहाँ पे स्टार्ट नहीं कर सकती हूँ उस चीज़ को, ठीक है। तो चलिए इसी नोट पे आज का लेक्चर खत्म करना है, और जिसको वहाँ पे ज्वाइन करना है आप वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो thank you very much, bye bye guys.